Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं हम लोग community pharmacy एंड मैनेजमेंट का चैप्टर नंबर सेवन, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं health screening services in community pharmacy. तो community pharmacy तो आपको क्लियर है क्या होता है, ठीक है। अब community pharmacy के अंदर health screening से क्या मतलब है? health screening है ना, थोड़ा सा सुनने में स्क्रीन स्क्रीन करने का मतलब होता है वैसे हम लोग नॉर्मल समझे छटनी करना। तो यहाँ पे हम लोग आखिर किस चीज की छटनी कर रहे हैं, किस प्रकार की हेल्थ की छटनी कर रहे हैं। तो एक सिंपल शब्दों में अगर मैं बात बोलूं, इसका पूरा चैप्टर वहीं पे खत्म हो जाएगा ये, ठीक है। और वो शब्द हैं कि आप क्या कर रहे हैं अपनी community pharmacy में, तीन चार तरह के काम कर रहे हैं। आपने एक बीपी मशीन रखी हुई है, लोगों का बीपी नापते हैं, ठीक है। बीपी नाप के उनको बताते हैं आपका बीपी कितना है। जिसका बीपी बढ़ा हुआ है तो वो अलर्ट हो जाएगा कि मेरा बीपी बढ़ा हुआ है, मेरे को किसकी जरूरत है, मेडिकेशन की जरूरत है या अपना लाइफस्टाइल चेंज करने की जरूरत है। बीपी शुगर नाप सकता है, है ना, बीपी हो गया, शुगर हो गया, बीएमआई है ना, जो उसको क्या कहते हैं हम लोग, जो बॉडी का जो इंडेक्स होता है, ठीक है, उसमें एक बीएमआई आता है। और एक और होता है हम लोग जो होता है लंग फंक्शन टेस्ट करते हैं, एक मशीन होती है उसके अंदर फूक मार के। तो बेसिकली हम community pharmacy में बैठ करके कुछ डिवाइसेस की हेल्प से, जैसे कि स्फाइग्नो मैग्नो जो बीपी मशीन है, ठीक है, स्फाइग्नोमैनोमीटर कहा जाता है उसे, ठीक है, ग्लूकोज के लिए ग्लूकोमीटर होता है। ये तीन चार पांच तरह की मशीनों को रख करके हम लोग क्या कर सकते हैं, अपनी community pharmacy में हेल्थ को स्क्रीन कर सकते हैं रूटीनली। नहीं भी है, एक एज आ गई है थर्टी की, फोर्टी की, उसके बाद आप रूटीन चेकअप करा सकते हैं या रूटीन चेकअप किसी का कर सकते हैं, क्योंकि एक एज के बाद बॉडी में वैसे भी ऑर्गन्स क्या होते हैं, बूढ़े होना स्टार्ट हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आना स्टार्ट होती है, ठीक है। तो आपको कोई साइन सिम्टम्स नहीं दिख रहे हैं, किसी प्रकार का कोई लक्षण नहीं दिख रहा है, तब भी आप ये टेस्ट करा लेते हैं। इसी को health screening कहा जाता है। बिना किसी लक्षणों के आप एक टेस्ट करा रहे हैं जिससे कि आप अपना बेसिक डिसऑर्डर बॉडी में कोई हो रहा है कि नहीं हो रहा उसको जान पा रहे हैं। और बेसिक शुरुआत यही होता है बीपी का, शुगर का, है ना, लंग्स का, ये बेसिक चीजें हैं। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी कि किसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो community pharmacy के अंदर हम लोग कुछ सर्विसेज देते हैं, ठीक है, और वो सर्विस में जो है हमारी health screening जो सर्विसेज है, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। क्लियर है बातें? तो यहां पर स्क्रीनिंग से क्या मतलब रहेगा? तो स्क्रीनिंग मींस टेस्टिंग, ठीक है, ध्यान रखना, स्क्रीनिंग का मतलब टेस्ट, भाई वही टेस्ट, हाँ कौन से टेस्ट? <laughs> मेडिकल टेस्ट। अरे कलर चेंज क्यों नहीं हो रहा भाई? हो गया, हो गया कलर चेंज, ठीक है। मीनिंग क्या हो गया? टेस्टिंग मतलब जो मेडिकल टेस्ट होते हैं, एक तरह का मेडिकल चेकअप, जैसे शुगर का टेस्ट कर लिया, बीपी टेस्ट चेक कर लिया, है ना। तो टेस्टिंग कर रहे हैं हम लोग for a disease. When a person does not have any symptom, जब उसको किसी भी प्रकार का कोई सिम्टम नहीं है तो हम लोग उसका जो चेकअप करते हैं उसको क्या कहा जाता है, स्क्रीनिंग कहा जाता है। बात समझ में आ गई, बिना किसी लक्षण के। Okay, screening is different from diagnostic testing. Screening अलग है डायग्नोस्टिक। डायग्नोस का मतलब क्या होता है, आपको बुखार आया, आप गए डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने कहा भैया हमें तीन दिन से बुखार आ रहा है। डॉक्टर ने कहा अच्छा। डॉक्टर ने देखा कि इस समय जो दौर चल रहा है वायरल का भी चल रहा है, मलेरिया का भी चल रहा है, डेंगू का भी चल रहा है। उसने कहा टेस्ट करवा लें पहले। अब उसकी टेस्टिंग के लिए जो टेस्ट होता है कि किस बुखार का जड़ क्या है, कारण क्या है, उसको हम लोग कहते हैं डायग्नोस्टिक टेस्टिंग। यानी कि सिम्टम्स आ चुके हैं, फीवर आ चुका है, अब जो टेस्ट करेंगे कि फीवर की वजह क्या है जानने के लिए, उसे डायग्नोस्टिक टेस्टिंग कहते हैं। और जब कोई भी सिम्टम्स नहीं है, नॉर्मली हम लोग टेस्ट कर रहे हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्क्रीनिंग कहते हैं। ये बात समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, स्क्रीनिंग टेस्ट और डायग्नोस्टिक टेस्ट के बीच का डिफरेंस क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो diagnostic testing is used to confirm the disease when person already has a symptom. जब ऑलरेडी सिम्टम है, यानी कि बुखार आ चुका था, अब ये कंफर्म करना है कि उसे बीमारी कौन सी है, बुखार की वजह क्या है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डायग्नोस्टिक टेस्टिंग कहते हैं। क्लियर? तो क्योंकि बच्चा दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है कि आखिर स्क्रीन इस टेस्ट में और उस टेस्ट में है, दोनों टेस्ट, ये भी टेस्ट है वो भी टेस्ट है, लेकिन यहाँ पे सिम्टम्स आ गए, आ चुके हैं। ठीक है, ओके। अब जैसे कि जिसको डायबिटीज आ चुकी होती है तो उसके अंदर क्या होगा, सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाएँगे, पॉलीयूरिया हो जाएगा, यूरिन बहुत ज्यादा आएगा, बॉडी में थकान आना स्टार्ट होगा, ये सिम्टम्स आ चुके हैं। अब किसी को जस्ट स्टार्टिंग है डायबिटीज की तो लक्षण नहीं होंगे उसके अंदर, तब हम टेस्ट कर लेंगे तो उससे हम स्क्रीन टेस्ट, तो वही टेस्ट शुगर का टेस्ट एक टाइम पर स्क्रीन टेस्ट कहलाएगा और एक टाइम पर डायग्नोस्टिक टेस्ट कहलाता है। डिपेंड करता है कि किस कंडीशन में हम उसे टेस्ट कर रहे हैं। क्लियर होगी बातें? अब जो स्क्रीनिंग है, तो अब मैं बार बार स्क्रीनिंग का मतलब नहीं समझाऊंगा, फिर समझ लो। स्क्रीनिंग का मतलब टेस्टिंग, और कौन सी टेस्टिंग, जब किसी प्रकार का कोई लक्षण नहीं दिखता है। तो अब मैं बार बार स्क्रीनिंग बोलूंगा तो क्लियर रहेगा स्क्रीनिंग का मतलब क्या है। ओके, ठीक है। तो screening can be population based और इंडिविजुअल बेस्ड। तो स्क्रीनिंग कई बार क्या होता है, पॉपुलेशन बेस्ड भी हो सकती है, ऊपर से ऑर्डर आता है, कोई खास तरह की बीमारी फैल रही होती है, तो कहा जाता है कि पॉपुलेशन, पूरी पॉपुलेशन का ही स्क्रीन कर डालो। ठीक है, तो वो ऑर्गेनाइज होती है वाली स्क्रीनिंग। वो स्क्रीनिंग कैसी होती है, ऑर्गेनाइज होती है, प्रॉपर कैंप वगैरह लगते हैं और उसमें टेस्टिंग चल रही है। और इंडिविजुअल बेस, आप गए, आपने कहा कि भैया ऐसा है चेक कर लो, अब तो हम भी थर्टी प्लस हो गए, फोर्टी प्लस हो गए, जरा बीपी चेक कर लो हमारा, तो ये हो गया इंडिविजुअल बेस्ड। तो population based screening is when everyone in a certain group. अच्छा, इसमें होता क्या है, जैसे मैंने कहा कोई बीमारी फैल रही है या किसी खास एज ग्रुप के लोगों में कोई बीमारी होने की आशंका है, तो कह रहा है किसी सर्टन ग्रुप में हम लोग जब टेस्टिंग करते हैं, such as all women over 50, example के लिए कह रहा है सच एज, जैसे मान लो ऊपर से आदेश आया कि जितने भी वुमेन्स हैं अबव 50 उनका एक स्क्रीन टेस्ट किया जाए कैंसर के लिए या किसी और चीज के लिए, ठीक है ना। या जो न्यू बॉर्न बेबी है उनका क्या किया जाए, स्क्रीन टेस्ट किया जाए, कुछ ऐसी बीमारी फैल रही है जो नए बच्चों में होती हो। तो जब एक किसी खास ग्रुप की टेस्टिंग चल रही है बड़े लेवल पे, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, पॉपुलेशन बेस्ड कहते हैं, ठीक है। Screening as a part of an organised programme, तो जब पॉपुलेशन बेस्ड होती है तो एक ऑर्गेनाइज्ड प्रोग्राम के तहत स्क्रीनिंग की जाती है। और इंडिविजुअल में क्या है, individual screening is when your health professional, जो आपका हेल्थ प्रोफेशनल होता है, जब आप किसी फार्मासिस्ट के पास गए हैं तो फार्मासिस्ट भी आपका हेल्थ प्रोफेशनल है, वो रिकमेंड करेगा a test such as blood test और टू चेक कोलेस्ट्रॉल। वो कहेगा, जैसे मान लो तुम फार्मासिस्ट के पास गए हो, ठीक है, और तुम कह रहे हो भाई हम तो आजकल ड्रिंक वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाती है, हम घी बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो बोलेगा भाई आपकी एज कितनी है, फार्मासिस्ट पूछेगा, वो कहेगा हमारी एज तो इतनी है, तो वो आपको सलाह देगा कि आप अपना स्क्रीन टेस्ट करवाते रहिए, ठीक है ना, यानी कि हर साल भर में छः महीने में अगर आपकी ये बुरी आदतें हैं तो अपना टेस्ट करवाते रहिए, लक्षण कब आ जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेंगे। शुरुआत में ही अगर आपको पता चल जाएगा कि आपकी बॉडी की ये चीज़ बढ़ी हुई है तो आप उसको वहां से कंट्रोल कर ले जाएंगे। बात क्लियर हुई? अब health screening services are the services provided by the health care professional. Obviously बात है, health screening services हर कोई नहीं दे सकता है, केवल और केवल हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स जो होते हैं, डॉक्टर्स हो गए, फार्मासिस्ट हो गए, ये लोग दे सकते हैं। To screen the health status of individual with और without positive signs and symptoms. तो जो सर्विस देंगे वो सर्विस क्या हो सकती है, जरूरी नहीं है कि कोई साइन या सिम्टम्स हो, साइन सिम्टम्स हो तो भी और साइन सिम्टम्स ना हो तो भी वो सर्विस दी जा सकती है। Screening help find problems early. Screening की वजह से हम लोग प्रॉब्लम्स को पहले ही क्या कर लेते हैं, ढूंढ लेते हैं। When they may be easier to treat. और जब शुरुआत में ही हमें कोई चीज पता चल जाए कि मान लो बॉडी का हल्का सा शुगर बढ़ा है और हमको तो पता चल गया कि अब डायबिटिक होने वाले हैं, तो शुरुआती लक्षण है तो वहीं पे हम उसे कंट्रोल कर सकते हैं। वो कंडीशन, शुरुआती कंडीशन ऐसी होती है कि थोड़ा सा खान पान में अगर हम चेंज कर लें उतने में ही बीमारी कई बार ठीक हो जाती है, दवाइयों का बोझ भी नहीं आता है, ठीक है। Health screening help you find out if you have a particular condition even if you feel perfectly, ठीक है, कह रहा है health screening help you find out if you have a particular condition, ठीक है ना। कह रहा है health screening आपको फाइंड आउट ढूंढने में मदद करती है कि अगर आपके पास कोई कंडीशन है और आप परफेक्टली वेल हैं, एकदम ठीक है, विदाउट एनी सिम्टम्स और साइंस, उस कंडीशन में भी क्या कोई प्रॉब्लम क्रिएट होना शुरू तो नहीं हो रही है, उस कंडीशन में भी आपको क्या कर रही है वो स्क्रीन करने में हेल्प करती है। early detection, अगर आप जल्दी ही उसको पता लगा लिया, अर्ली डिटेक्ट कर लिया कि क्या प्रॉब्लम की शुरुआत हो रही है और उसके बाद आपने ट्रीटमेंट चालू कर दिया, तो good control of condition can result. जब आप ट्रीटमेंट भी चालू कर दिया, शुरुआत थी, तो आपका कंट्रोल अच्छा आ जाता है बीमारी के ऊपर, है ना, बीमारी फैलती नहीं है बहुत ज्यादा आपकी बॉडी के अंदर, ठीक है। In better outcome and lowers the risk of serious complications, और उससे होने वाले जो दूसरे सीरियस कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि हम सबको पता है डायबिटीज जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो आंखों को, किडनी को, इन सब चीज़ों को क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स को। तो हमने बढ़ने नहीं देंगे उसका उस लेवल तक, तो सीरियस कॉम्प्लिकेशंस पहुंचेगा ही नहीं वहां पर। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई इंट्रोडक्शन में स्क्रीनिंग क्या होती है। अब what is included in health screening, हम health screening में बहुत सारी चीजों को इंक्लूड कर सकते हैं, बट एक community pharmacy के बेस पर अगर हम बात करें तो regular physical exam, height, weight, है ना, ये सब चीजें हो सकती है। बॉडी मास इंडेक्स, देखो बार भूल रहा था मैं, जो बॉडी मास इंडेक्स बीएमआई होता है, इससे हम पता चलता है कि हम मोटे हैं या नहीं है। अभी मैं इसका जिक्र करूंगा, फिर तुरंत जैसे ही जिक्र कर रहा हूँ ना वहीं वीडियो पॉज करके तुरंत चेक करना अपना बीएमआई जब पढ़ाऊंगा तब। स्किन चेक कर सकते हैं, कोई पैचेस तो नहीं आ रहे, रैशेस तो नहीं आ रहे हैं, ठीक है। कोलेस्ट्रॉल का चेकअप हो सकता है, ब्लड प्रेशर की स्क्रीनिंग हो सकती है, देन ब्लड शुगर लेवल, आंखों का एग्जामिनेशन हो सकता है, लंग फंक्शन टेस्ट, इसके लिए हम देखेंगे मशीन आती है, देन बोन डेंसिटी चेक, इसके लिए तो थोड़ा सा क्या है आपको रेफर कर सकता है वो, तो आपको लैब जाना पड़ सकता है। इम्यूनाइजेशन हो सकता है आपका, और screening for sexually transmitted disease, है ना, कोई सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज तो नहीं फैल रही है, उसकी भी स्क्रीनिंग हो सकती है। ये सब होते हैं कहाँ पर, community pharmacy. यानी कि अब आप लोग कहेंगे कि सर हमने तो कभी नहीं देखा ऐसा होते हुए, तो मैं फिर कह रहा हूँ बेटा, हम लोगों की जो community pharmacy है वो डेवलपिंग कंट्री वाली है, जो डेवलप्ड कंट्री है, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका, वहां चले जाएंगे तो सब मिलता है वहां पर, ठीक है। तो उसी के आधार पर हमारा ये थ्योरी बनी हुई है कि ये सब चीजें स्टैंडर्ड, स्टैंडर्डाइज फॉर्म में ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। तो इसको अपना नॉर्मल community pharmacy का, आ, मतलब जो नॉर्मल मेडिकल स्टोर जो आप देखते हैं वहां मत सोचने लगता है, वहां तो हमने कभी ऐसा देखा ही नहीं, ठीक है। स्कोप क्या है community pharmacy, तो ऑब्वियसली बात है स्कोप, हेल्थ स्कोप, यानी कि किसका स्कोप, health screening का। अब यहां पे बेटा थोड़ा सा health screening थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। जैसे कि स्कोप की बात की जाए तो स्कोप जैसे कि मैंने आप लोगों को बता रखा है, स्कोप मतलब क्या होता है, कोई चीज कहीं पे अप्लाई हो रही हो, यूज हो रही हो, ठीक है ना, या उसकी वजह से कोई काम हो रहा हो, वो सब जगह जहां कहीं पे भी वो चीज लग रही है उसको हम स्कोप कहते हैं। तो अगर हम community pharmacy की बात करें, ठीक है, वैसे तो देखा जाए क्या है, टेस्टिंग है, टेस्टिंग लैब, लैब वगैरह हो सकती है, हॉस्पिटल में काम वगैरह हो सकता है, ठीक है, हर जगह जहां जहां पे टेस्टिंग हो रही है वहां वहां पर स्कोप है। बट अगर हमको बात करनी है किसके लेकर के, community pharmacy को लेकर के, community pharmacy में ही इसके स्कोप, स्कोप को देखना है। तो जॉब से रिलेटेड तो यहाँ कोई बात हम करेंगे नहीं, ऑलरेडी फार्मासिस्ट ही है जो क्या कर रहा है, आ, स्क्रीनिंग कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर हम लोग क्या स्कोप है कि screening can help us live longer and healthier life, इसका पहला स्कोप। यानी कि यहां पर जो स्कोप है वो सारे का सारा किस चीज को लेकर के होगा, जो हमारी पॉपुलेशन है उसकी हेल्थ को लेकर के स्कोप को देखा जाएगा, ठीक है, कि इसकी होने से हमारी पॉप-, हेल्थ के ऊपर क्या इफेक्ट आ रहे हैं, तो वो सारा community pharmacy रिलेटेड इसका स्कोप रहेगा, ठीक है। Screening essentially helps in identifying disease, दूसरा पॉइंट ये आ जाएगा। जो इसेंशियली स्क्रीनिंग जो है इसेंशियली जो इसका मेन है वो डिजीज को फाइंड आउट करने में हेल्प करता है in people who do not yet have any symptoms और साइंस, उन लोगों में जिनके अंदर अभी तक कोई भी लक्षण नहीं है। एक स्कोप इसका ये हो गया है ना, डिजीज ढूँढने में हेल्प कर रहा है। मास स्क्रीनिंग है ना, यानी कि पूरी पॉपुलेशन स्क्रीनिंग हो रही है for certain common disease often recommended and can be cost effective. जब मास स्क्रीनिंग की जाती है तो कॉस्ट इफेक्टिव होती है, सस्ती पड़ती है, एक साथ बल्क में चीजें आती हैं और पूरी पॉपुलेशन की एक साथ जो एरिया होता है उसमें बुला लिया जाता है, जगह जगह कैंप लगाए जाते हैं कि इस कॉलोनी के इस वार्ड के लोग यहाँ पे आकर के अपना क्या वो करवाएँ checkup. The goal of such screening is to improve health outcome. उसका मेन उद्देश्य क्या है कि लोगों की हेल्थ अच्छी हो। An example is early detection of high blood pressure, यानी कि अगर हाई ब्लड प्रेशर शुरुआत में पता चल जाए, शुरुआत में, जैसे कि मैं अगर मैं अपनी बात करूँ तो प्रेजेंट टाइम पे मैं स्टेज स्टार्टिंग की स्टेज पे हूँ, यानी कि मेरा जो है बीपी, और अभी बात करूँगा मैं चार्ट दिखाऊँगा आपको, 130 प्लस और लेस देन 140 हो जाता है, है ना, अक्सर ऐसा हो जाता है, तो एज का फैक्टर पड़ता है। तो इस तरह से मैं कह सकता हूं कि अब मेरे को पता है ये चीज़ कि मेरा बीपी इतने पे है, तो मैं कह सकता हूं कि हाँ मेरी अभी स्टार्टिंग है और अभी से अगर मैं कंट्रोल कर ले जाता हूं तो आगे जाकर के बड़ा क्या रहेगा, मेरे जो ऑर्गन है खासकर बीपी का इफेक्ट किससे पड़ता है, हार्ट पर, वो बेटर रहेगा। Such detection can help prevent stroke and heart disease, यानी कि आपको स्ट्रोक नहीं आएगा, अटैक वगैरह नहीं आएगा, हार्ट की बीमारियां नहीं लगेंगी, ठीक है, अगर आपने बीपी को टाइम से कंट्रोल कर लिया है। Okay, and counselling for lifestyle changes, और फिर आपको जब पता है कि बीपी आपका बढ़ रहा है तो आप काउंसलिंग कर सकते हैं डॉक्टर से, फार्मासिस्ट से कि भाई मेरा बीपी बढ़ रहा है, मेरे को क्या क्या लाइफस्टाइल में मेरे होना चाहिए, क्या खाना है, क्या नहीं खाना है, क्या एक्सरसाइज वगैरह करनी है, तमाम चीज़ें। वेट को लूज करने की बात आ जाएगी, giving up smoking, cutting down on salt and regular exercise, ये सारी चीज़ें आपको अपनी लाइफ में ऐड करना पड़ेगा जैसे आपको ये पता चल जाएगा। यानी कि ओवरऑल क्या है, आपका हेल्थ इंप्रूव हो रही है। In the near future screening will become even more important. आगे की भविष्य की बात करें तो स्क्रीनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसका एक मैं उदाहरण दूं आप लोगों को, तो अभी आप लोगों को, बहुत से लोगों को पता होगा आजकल क्या आ रहे हैं, पैकेज आते हैं, सुना है। अगर एक नॉर्मल टेस्ट कराओ, सिंगल टेस्ट है ना, सिंगल टेस्ट कराओ, या मेरे को अभी कॉस्टिंग नहीं पता है, जैसे नॉर्मल कोई टेस्ट कराओ तो वो सपोज एक नॉर्मल टेस्ट आपको सपोज डेढ़ सौ रुपये का पड़ता है, कोई एक टेस्ट अ-, अकेला कराओ सपोज साढ़े चार सौ रुपये का पड़ रहा है, एक और टेस्ट करा लो सपोज साढ़े तीन सौ रुपये का पड़ रहा है, ठीक है, तो कितना हो गया ये आठ एक नौ, नौ सौ पचास रुपये। तो आजकल पैकेज आ रहे हैं, देखा होगा टेस्ट कराने के, कि चार या पांच या छह तरह के टेस्ट कर, करेगा और उसका कुछ हजार रुपए में आपको करके दे देंगे। तो ये भी कहीं ना कहीं स्क्रीनिंग के अंदर है, है ना। बड़ी बड़ी जो लैब्स हैं आजकल और वो ऑफर कर रही हैं, पैकेज ऑफर करती हैं कि हम दस तरह के टेस्ट करके देंगे आपको तीन हज़ार रुपये में, हम पंद्रह टेस्ट करके देंगे, यानी कि बॉडी का पूरा एक तरह से चेकअप हो जाता है, उसके पैकेज आ रहे हैं। सुना है? अरे हाँ या ना बोलो, सुना है, ठीक है। जिन लोगों ने नहीं सुना है वो जल्दी सुनेंगे और जल्दी आप लोग इस चीज़ को फॉलो भी करने लगेंगे। और ये अच्छा भी होता है। नॉर्मली होता है क्या, किस किसका कराता है, एक जो मेरे को मेरे को पता है कि एक किसका होता है आपका, शुगर का हो जाता है। शुगर में भी अभी मैं बात करूंगा, एक नया टेस्ट आ गया है H B one A C करके है, बताता हूं मैं उसको क्या है exactly. H B one A C करके है, ए सी वन करके नाम है उसका, याद नहीं आ रहा, जो आजकल लेटेस्ट चलता है। ये तीन मंथ का रिकॉर्ड देता है हमको, मैं बताऊंगा अभी जब डायबिटीज पढ़ाऊंगा तब बताऊंगा उसको। शुगर हो गया आपका, आजकल एक यूरिक एसिड का प्रॉब्लम बहुत आम है, ठीक है, यूरिक एसिड हो गया, शुगर हो गया, लिपिड प्रोफाइल हो गया। लिपिड प्रोफाइल में मतलब आपका क्या आता है, पूरा आपका कोलेस्ट्रॉल की पूरी डिटेल आ जाती है, ठीक है। Sugar, uric acid, lipid profile और बीपी का, तो लिपिड प्रोफाइल से ही कहीं ना कहीं आपका, खैर बीपी तो आप नॉर्मल नाप सकते हो, ठीक है, उसमें जरूरत नहीं पड़ती है। तो और एक विटामिन का भी रहता है, विटामिन डी का भी आजकल रहता है। तो इस तरीके से ना एक पैकेज बन के आते हैं। तो शुगर, यूरिक एसिड और लिपिड प्रोफाइल, ये तो मान के चलो हंड्रेड परसेंट लोगों को चेक कराना चाहिए, हंड्रेड परसेंट। यस, ये भले ना करो, बीपी भी इसमें शामिल है। Sugar, uric acid, lipid profile और बीपी, हर किसी को, हर किसी को मतलब एक मैं बात करूं लगभग थर्टी फाइव मान लो, थर्टी फाइव के बाद हर किसी को ये टेस्ट छह छह महीने पर या एक एक साल में कराते रहने चाहिए, बिल्कुल कराने चाहिए। तो यही हमारी स्क्रीनिंग है, है ना। तो ये बात अब आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। तो यहाँ से आप ये जब कॉन्सेप्ट दिमाग में सेट होगा ना, अच्छा स्क्रीनिंग ये सब है, तो आप इसको मन से बना के लिख देंगे, जरूरत नहीं किसी की। समझ में आ रही है बात, ठीक है। लेकिन जरूरत इसलिए है कि देख लो पॉइंट क्या क्या बन सकते हैं, ठीक है। तो एक बार देख लो, बाद में मन से बना के लिख सकते हो, बार बार देखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो more important, in fact some companies are already offering their service. देखो यही बात मैं बताने की कोशिश कर रहा, कुछ कंपनी आजकल ऑफर देती हैं, ठीक है, by doing a genetic profile. अच्छा, इसका चेकअप होता है। और कुछ कंपनी आजकल ना जेनेटिक प्रोफाइल, क्या आपको यह बात पता है जेनेटिक प्रोफाइल? मैं आप लोगों को एक चीज बताऊं, मैं शुगर यानी कि डायबिटीज, आपको डायबिटीज है, चलो कोई बात नहीं, डायबिटीज है, लेकिन डायबिटीज के कारण बेटा बहुत सारे होते हैं। कारण मतलब समझ रहे हो कि केवल कई बार कुछ लोगों को देखा ना, चीनी ने बंद कर रखी है तब भी आपका शुगर लेवल बढ़ रहा है, दवाइयां खानी पड़ रही हैं। और कुछ लोगों का आपने देखा होगा शुगर खाना छोड़ दिया, डायबिटीज कंट्रोल में है।
ये कुछ फैक्टर हैं। कुछ लोगों को देखा होगा कि आलू खाने से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, कुछ लोगों को आलू खाने से उतना नहीं बढ़ रहा है। तो ये जो अलग अलग चीज़ें हैं ना, जेनेटिक होता है एक्चुअली। तो आपके डायबिटीज में भी कौन से जीन्स रिस्पॉन्सिबल हैं, कौन से जीन्स रिस्पॉन्सिबल है, तो जीन्स अगर एग्जैक्ट पता चल जाए कौन से जीन्स रिस्पॉन्सिबल है, तो ट्रीट करना बड़ा ही आसान हो जाता है। उसी तरह जेनेटिक प्रोफाइलिंग, यानी कि अगर आप 35 के हो गए हैं, 40 के हो गए हैं और आप अपनी जेनेटिक प्रोफाइल करवा लेते हैं, तो जेनेटिक प्रोफाइल से आपके जीन्स में जो जो चेंजेस आ रहे हैं, चेंजेस को देखते हुए आपको बता दिया जाएगा कि अभी आप 35 के हैं, तो अगर आपने अपना खान पान या तौर तरीके नहीं बदले, एक उदाहरण के तौर पे जब आपने प्रोफाइल कराई है तो प्रोफाइल में हो सकता है निकल के आए कि भविष्य में आपको शुगर होने वाली है, भविष्य में आपको कैंसर हो सकता है। ये जेनेटिक, क्योंकि जीन्स में चेंजेस उस प्रकार के आने स्टार्ट हो गए, और वो जब जेनेटिक प्रोफाइल, जेनेटिक प्रोफाइल मतलब पूरे हमारे जीन्स की चेकअप होता है, तो चेकअप होकर के जीन्स में कैसे चेंजेस आ रहे हैं, वो चेंजेस कौन सी बीमारी की तरफ इशारा कर रहे हैं, वो पता चल जाता है। ये हो रहा है आजकल, और ये आप लोग कर सकते हैं। जितने भी रिच लोग हैं वो करवा रहे हैं इस चीज़ को, ठीक है ना। उनको तो क्या है, पता चल जाएगा तो पहले से उसको क्योर करना, क्योंकि जाहिर सी बात है, देखो आज के टाइम में जो रिच है वो मरना नहीं चाहता, ठीक है, तो वो लोग करवा रहे हैं। Okay, and providing them the risk profile, ठीक है, जेनेटिक प्रोफाइल करने के बाद उनका रिस्क प्रोफाइल कि आपको कौन कौन सी बीमारियां भविष्य में लग सकती हैं और क्या डिजीज हो सकती हैं, उसको बना करके उनको बता देती है, तो ये हेल्प करती है। यही है हमारी health screening, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ बातें समझने समझाने वाली थी, फिर तो आगे ऐसी नॉर्मल चलने वाला है। इंपॉर्टेंस क्या है, हमको आइडेंटिफाई द अंडरलाइंग इशू, जो प्रॉब्लम आ रही है उसकी वजह क्या है वो पता चल जाती है। early detection में हेल्प करती है, पहले पता चल जाता है काफ़ी। रिलीव एंजाइटी, ठीक है ना। कई बार क्या होता है कि बुखार आ रहा है जैसे सपोज, या थकान सी लग रही है, हमने चेकअप करा लिया, तो चेकअप करा के बीमारी का पता चल जाता है ना, तो भी हम रिलैक्स में होते हैं कि अच्छा ये छोटी सी बीमारी है, या कुछ नहीं निकला इसका मतलब खान पान की कमी है, तो एक रिलैक्स शांति मिल जाती है। एंजाइटी, चिंता से मुक्त हो जाते हैं हम लोग। हेल्प अवॉइड अननेसेसरी प्रिकॉशन, कई बार हमें क्या लगता है कि यार यार कमजोरी लग रही है, एक काम करते हैं, ये चीज़ नहीं खाएंगे ये चीज़ खाएंगे, ठीक है। चक्कर सा आ रहा है, हो सकता है कि क्या है खान पान में कमी है या कोई चीज़ खास है, तो हम जब चक्कर से आ रहे हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादा खाना स्टार्ट कर दें कि ताकत मिले। ऐसा नहीं होता कि चक्कर आने की कई सारी वजह हो सकती है, ठीक है, बॉडी में पानी की कमी हो सकती है। तो अननेसेसरी प्रिकॉशन, आप बेवजह कोई प्रिकॉशन ना ले लें तो वो आपको नुकसान करेगा। पुट्स you in control, आपको कंट्रोल में रखता है। पहले आप चेक खोलिए, अच्छा ये प्रॉब्लम है तो आप कंट्रोल में रहते हैं। फिर allow focus on crucial areas, और आपको फोकस करवाता है कि आपको कहाँ फोकस करना है। मान लो हेल्थ स्क्रीन कराई और आपका क्या निकला, हाई बीपी निकला। जब बीपी हाई निकला तो आप चीनी से परहेज नहीं करेंगे, आप नमक से परहेज करेंगे। तो आपको कहाँ फोकस करना है ये चीज आपको पता चल जाती है। Catches the signs before complication, पहले ही साइन पता चल जाएंगे इससे पहले कि वो किसी बड़ी डिजीज में कन्वर्ट हो जाए। इंश्योर, सुनिश्चित करता है early intervention and less invasive treatment. Early, शुरुआत में ही दखलंदाजी हो जाती है, दखलंदाजी मतलब कौन सी बीमारी होने वाली है, और लेस इन्वेसिव ट्रीटमेंट, तो ट्रीटमेंट उतना ज्यादा भारी भरकम नहीं होता है, जैसे बीमारी होने के बाद बहुत बड़ा ट्रीटमेंट हो जाता है। Help you to take preventive care, हमारी मदद करता है प्रिवेंटिव केयर कि किस तरह से हम बीमारी से बचे रहें। Pin points ailment that are unexpected, pin point कर देता है एलिमेंट उन बीमारियों को जो कि अनएक्सपेक्टेड होती हैं, ठीक है। यहाँ से पता चल जाता है कि अनएक्सपेक्टेडली हमारे पास हमारे को क्या होने वाला है। बात समझ में आ रही है? अब इंपॉर्टेंस होगी, यहां पर हम बात करते हैं health screening स्टैंडर्ड्स की। इसके स्टैंडर्ड्स क्या हैं? अब स्टैंडर्ड्स का मतलब क्या होता है कि जब आप हेल्थ स्क्रीन कर रहे हैं तो कुछ स्टैंडर्ड्स आपको फॉलो करने हैं। क्या फॉलो करने हैं? तो जैसा कि मैंने कहा कि हमारी डेवलपिंग कंट्री है, जो डेवलपिंग कंट्री है वहां पर फार्म अभी हम लोगों की उतनी कंडीशन अच्छी नहीं है। तो बात करें pharmaceutical society of Australia professional practice standards की, तो ऑस्ट्रेलिया का जो ये है प्रोफेशनल pharmacy प्रैक्टिस है, उनके अकॉर्डिंग वो डिस्क्राइब करती है standard for provision of health screening and monitoring the patient. उसने छह स्टैंडर्ड्स तय किए हैं। पहला क्या है? Proper use and maintenance of equipment. Equipment का आप प्रॉपर यूज करेंगे, उसको प्रॉपर मेंटेन करेंगे, उनका रख रखाव प्रॉपर होना चाहिए, ये नहीं कि ऐसे पटक दिया फेंक दिया ऐसे चल रहा है। रिसीविंग एडिक्वेट ट्रेनिंग, है ना, प्रॉपर ट्रेनिंग ली जानी है। आप अगर ग्लूकोमीटर है ना, आजकल हम लोग क्या करते हैं, मशीन खरीद ले घर पे चेक कर रहे हैं, कोई ट्रेनिंग नहीं है, ठीक है। तो हम लोग कहते सीख, हम लोग घर पे सीख लेते हैं, लेकिन वो क्या कहते हैं कि नहीं ऐसा नहीं करना, कि आप पहले किसी प्रोफेशनल के नीचे ट्रेनिंग लेंगे तब आप स्क्रीन करेंगे। And improving the competence of personnel, और जो पर्सनल, जो इंसान इन्वॉल्व है स्क्रीनिंग में, उसका कंपिटेंस, उसके स्किल्स को, उसकी क्या कहना चाहिए स्किल्स को, उसकी जो काम करने की क्षमता है किसी चीज को लेकर, यानी बीपी नापना है तो उसमें उसको कुशल होना चाहिए, ठीक है ना, कॉम्पिटेंस होना चाहिए इन स्क्रीनिंग प्रोसेस। जो लोग स्क्रीनिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व है उनको अपने काम में कुशल होना चाहिए, कॉम्पिटेंस होना चाहिए। Documented procedures for recording the results, ठीक है, जो भी प्रोसीजर या रिजल्ट आ रहे हैं उसको क्या करना है, रिकॉर्ड करना है, डॉक्यूमेंट करना है। Safety issue regarding body fluids handling, अगर बॉडी फ्लूइड का काम है, जैसे कि मान लो ब्लड निकाला गया है या ग्लूकोमीटर में हम लोग पिंच कर रहे हैं तो ब्लड बाहर आ रहा है, तो ब्लड जब बाहर आ रहा है तो हमको बहुत हल्के में लग रहा है, लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि आप जिसका ब्लड निकाल रहे हैं वो एच I we infected हो सकता है, उसको टीबी हो सकती है, तो बहुत ध्यान से उस ब्लड को केयर करनी है, आपके हाथ में ग्लव्स होने चाहिए तब आप उस ब्लड को टच करें, अन्यथा आपको कोई बीमारी लग सकती है। एक्सप्लेनेशन ऑफ रिजल्ट, जो रिजल्ट आ रहा है आप उसको एक्सप्लेन कर सकें पेशेंट को, यानी कि जो इंसान आया है। Monitoring of screening outcomes and referral process, यानी कि जो स्क्रीनिंग के आउटकम्स आ रहे हैं, यानी कि जो लगातार मान लो इंसान आ रहा है, लगातार उसका स्क्रीनिंग हो रही है और एक टाइम के बाद मान लो निकल के आता है उसका बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, फिर उसको रेफर करना है डॉक्टर के पास कि भाई आप रेफर डॉक्टर के पास जाइए, अपना चेकअप कराइए प्रॉपर और ट्रीटमेंट लीजिए, ठीक है। तो ये health screening के स्टैंडर्ड्स हैं।
तो ये आपको कुछ खास नहीं है, पता ही है क्या था इसमें, लेकिन वो जो उन्होंने बना रखे हैं, लिखे हुए हैं बाकायदा, भले ही हमको पता है लेकिन हमको ये नहीं पता कि हाँ यही स्टैंडर्ड्स हैं। बात समझ में आ रही है? उसी तरह हमको पता है इंपॉर्टेंस क्या है, लेकिन हमको यही पॉइंट लिखने हैं ये नहीं पता है। बस यही है इस चैप्टर में, है ना, सिंपल सिंपल चैप्टर है community pharmacy की। अब बात करते हैं रूटीन मॉनिटरिंग। रूटीन मॉनिटरिंग का मतलब सिंपल क्या हो गया, <clears throat> जब आप 35, 40 के हो गए हैं, जैसे मैंने कहा आप रेगुलर जा रहे हैं, आपने बीपी चेक कराया, आपने शुगर चेक कराया, रूटीन और मॉनिटर करते जा रहे हैं, रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हैं। अच्छा मैंने तीन महीने पहले कराया था तो ये आया था रिजल्ट, फिर अब कराया तो ये रिजल्ट आया, तो रूटीन मॉनिटरिंग हो रही है। तो monitoring refers the act of observation, act of observation यानी कि आप ऑब्जर्व कर रहे हो अपनी कंडीशंस को, ठीक है, कंडीशंस को after diagnosis to assess and improve outcomes, ठीक है। मॉनिटरिंग क्या हो रही है, कंडीशन आफ्टर डायग्नोज करने के बाद, डायग्नोज करने के बाद, यहाँ पे डायग्नोज हो गया मतलब कि आपको पता चल गया कि क्या है, बीपी है, शुगर है, तो diagnose to assess and improve outcome, जिससे कि जो आउटकम्स हैं, जो उसका रिजल्ट आए, आप जल्दी से ठीक हो जाए, उसको आप क्या कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। तो कह रहा है health screening services may be offered to monitor individual who are at risk. हम health screening services उसको ऑफर कर सकते हैं, दे सकते हैं टू मॉनिटर, मॉनिटर करने के लिए, ऑब्जर्व करने के लिए उन इंडिविजुअल को हु आर एट रिस्क, जिनको रिस्क है। रिस्क मतलब जैसे मैंने क्या होता है, जो 40 के ऊपर हो गए, अब एक 20 साल का बच्चा उसको क्या बीपी का शिकायत होगा, क्या शुगर का शिकायत होगा, उसको मॉनिटर करके फायदा क्या, ठीक है। रिस्क फॉर स्पेसिफिक डिजीज, तो जिन लोगों को कोई खास बीमारी होने की संभावना है उनको मॉनिटर कर, कर सकते हैं स्क्रीनिंग के तहत। The procedure for the following health screening services are explain in detail. हम यहाँ पे चार प्रोसेस को लेकर चल रहे हैं जो बहुत कॉमन है, पूछी भी जा सकती हैं, ठीक है ना। बहुत कॉमन कौन कौन सी है, ब्लड प्रेशर कैसे नापा जाता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल कैसे नापा जाता है, बॉडी मास इंडेक्स कैसे कैलकुलेट करोगे, ठीक है। आप मतलब ये अपनी community pharmacy में बैठ के कर सकते हो। अब आप कहो कि ब्लड चेकअप करना है, कंप्लीट ब्लड चेकअप करना है, टाइफाइड का चेक करना है, तो इसके लिए प्रॉपर पैथोलॉजी बनी हुई है। तो हम लोग health screening सर्विस उनकी बात कर रहे हैं जो community pharmacy में बैठ करके आप दे सकते हो। अब यहां पर आप ब्लड निकालना, यूरिन का टेस्ट करना, ये नहीं कर सकते ना यहाँ पर आप, ये उसके लिए तो लैब चाहिए हमें, तो वो एक चीज अलग चली जाएगी, वो एक चीज हमारी अलग चली जाएगी। हाँ, वो भी एक चीज फिर उस कंडीशन में चली जाती है। फिलहाल यहाँ पे हमें community pharmacy तक सीमित रहना है। टेस्टिंग आ सकती है, अगर प्रॉब्लम है तो हम एक रूटीन चेकअप कर सकते हैं उसका, लैब में डाल करके कोई कंडीशन लग रही है तो उसके लिए लैब जाना पड़ेगा। हम यहाँ पर उन टेस्ट की बात करेंगे जिसको कि हम लोग community pharmacy में बैठे बैठे, हमें किसी लैब की में नहीं जाना, कोई काम नहीं करना, community pharmacy में बैठे बैठे हम ये चीज चेक कर सकते हैं, ठीक है।
अब measurement of blood pressure, BP के बारे में सबको पता है, फटाफट रीड करते हैं। A person is considered as hypertensive, hypertensive मतलब जिसका हाई बीपी है, when on two और मोर कॉन्सिक्यूटिव मेजरमेंट, जब हम एक लगातार दो या तीन क्या ले लें मेजरमेंट, दो या तीन बार लगातार बीपी नापें और उसका जो बीपी है वो जो उसका डायस्टोलिक बीपी है, डायस्टोलिक मतलब जो नीचे वाला बीपी होता है, डायस्टोलिक पता है ना, एचएपी में पढ़ा होगा ह्यूमन एनाटॉमी फिजियोलॉजी में, 90 एम ऑफ एचजी से ज्यादा हो और systolic blood pressure more than 130 M M H G हो तो मान लो वो उस कैटेगरी में आ गया, ठीक है, ओके। तो अब ये देखते हैं हम लोग, तो यहाँ पे एक चार्ट दे दिया है कि नॉर्मल कैसे पता चलेगा कौन नॉर्मल है। नॉर्मल में लेस देन 120 रहेगा या 120 या उससे कम रहता है, लेस देन 80 रहता है। एलिवेटेड में 120 से 129 रहेगा, मतलब हल्का सा बढ़ा हुआ है सिस्टोलिक वाला, और जो डायस्टोलिक है लोअर नंबर है वो लेस देन 80 रहता है, ठीक है। स्टेज 1 जो 130 से 39 पे आ गए हैं और डायस्टोलिक में 80 से 89 पे आ गए हैं, ठीक है। स्टेज 2 हाइपरटेंशन जब 140 से ज्यादा है और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, ठीक है। स्टेज ये क्राइसिस है, मतलब अब कर लो कुछ वरना गए काम से, है ना, क्राइसिस आ गई अब ये। कंसल्ट your doctor immediately, जब 180 से ऊपर है और नीचे वाला 120 के ऊपर है तो डॉक्टर को कंसल्ट कर लो, वरना किसी भी समय कुछ भी हो सकता है, आपके हार्ट को डैमेज हो जाएगा वो, ठीक है। अब poor control of blood pressure may cause target organ damage. अगर ब्लड प्रेशर पे हम लोग कंट्रोल नहीं करेंगे तो टारगेट ऑर्गन कौन कौन है उसके, कार्डियक, हार्ट, सेरेब्रोवास्कुलर, हमारा ब्रेन, जो ब्रेन की नलियां होती है ना वो फट सकती हैं बहुत प्रेशर होने से, रीनल, किडनी, ऑक्यूलर, आंखें हैं, may become cause for death और अल्टीमेटली मौत भी हो सकती है। आंखों की रोशनी भी चली जाती है, बहुत बीपी ज्यादा हाई रहेगा और उसे मेंटेन ना करो। अब इसका एडवांटेज क्या है, किसका advantage, measurement of blood pressure, यानी कि आप बीपी को जब स्क्रीन कर रहे हो, एडवांटेज यहां लिख लेना, एडवांटेज ऑफ स्क्रीनिंग बीपी, है ना, बीपी जब चेक करते हो तो एक तो हमें क्या पता चलता है, new hypertensive patient can be detected, जिसको पहली बार बीपी होना स्टार्ट हुआ वो पता चल जाता है किसको बीपी अब होना स्टार्ट हुआ है ना, वो कोई किसी को नहीं था पहले, अचानक चेक करा रहा है, वो स्क्रीन करवा रहा है अपने आप को, निकल आया। Can help patient to monitor their BP and observe the usefulness of medication. अब जिस पेशेंट को है वो अपना बीपी को मॉनिटर कर सकता है, मॉनिटरिंग तो कर ही रहे हैं हम लोग, और साथ साथ में उसके ऊपर दवाइयां कितना असर कर रही हैं, बीपी उसका ज्यादा था, दवाइयां खा के क्या कम में है, क्या कंट्रोल है बीपी, ये भी वो देख सकता है।
ये एडवांटेज है। Motivate the patient to improve medication adherence behaviour. अब दवाई खाने से जब उसको फायदा दिखेगा, बीपी नाप रहा है बीपी कंट्रोल है, बीपी नाप रहा है बीपी कंट्रोल है, तो उसको लगेगा क्या, मैं गोलियां खाता हूं मेरा बीपी कंट्रोल में रहता है, तो मेरे को गोलियां लगातार टाइम से खानी है। वो मेडिकेशन एडहेरेंस पढ़ा है ना इससे पहले, एडहेरेंस, तो वो चिपक के रहेगा दीवार गोलियों के साथ कि टाइम पे खाएगा टाइम पे लेगा, ठीक है। कैन प्रिवेंट हाइपरटेंसिव कॉन्सिक्वेंसेस, जो हाइपरटेंसिव परिणाम हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे परिणाम क्या थे, कार्डियक है, सेरेब्रो है, इनका फेलियर होना या रीनल ऑकुलर, उसके वो परिणाम नहीं आएंगे। Can minimise the workload of general practitioner. अब बीपी का पता ही ना चलो, बीपी बहुत ज्यादा हाई हो जाएगा तो बहुत सारे पेशेंट हो जाएंगे, बहुत सारे सब लोग कहाँ जाएंगे, जनरल प्रैक्टिशनर डॉक्टर के पास जाएंगे। अब पहले ही स्टेज में अगर पता चल गया है एलिवेटेड, अगर इसी स्टेज में पता चल गया है तो फार्मासिस्ट ही बता देगा कि भैया ये सब चीजें नमक वगैरह ना खाओ, थोड़ा एक्सरसाइज करना शुरू कर दो, अपने आप नॉर्मल रहोगे, गोली खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसने करेगा, नॉर्मल आ जाएगा, उसको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो उनका डॉक्टर के पास जाने का लोड कम हो जाएगा, यानी डॉक्टरों का लोड कम हो जाएगा, है ना, बहुत भीड़ होती है डॉक्टर के पास। आगे आते हैं प्रोसीजर। अब प्रोसीजर समझ लो, कुछ लोगों को समझ में नहीं आता कि बीपी नापा कैसे जाए। तो देखो यहाँ पर थोड़ा सा ना फिजिक्स लग जाती है। क्या लगती है? फिजिक्स लगती है। यहां से चलते हैं नीचे से। ये देखो, ये हमारा हाथ है, इसमें ऐसे कफ लपेट देता है, आपको पता ही होगा, स्टेथोस्कोप लाके फिर यहाँ पे ब्रैचियल आर्टरी होती है। ये कौन सी आर्टरी है? ब्रैचियल आर्टरी होती है। पंप करते हैं, फूल जाता है। जब ये मसल्स फूलती है ना, देखो इसे पंप करेंगे, फूला और फूला, तो ये जो यहाँ की जो हमारी वो होती है आर्टरी होती है, ये वाली, ये बंद हो जाती है इस पंप की वजह से। कॉन्सेप्ट समझना, ये आर्टरी मेरी बंद होगी इस पंप की वजह से। अभी इसके बाद आप सब लोग खुद से नापना सीख जाओगे। फिर आप धीरे धीरे क्या करते हो, इसको रिलीज करना स्टार्ट करते हो। और आपने यहां पे क्या लगा रखा है, स्टेथोस्कोप लगा रखा है। जैसे ही हल्की सी आर्टरी खुलेगी और ब्लड फ्लो करना स्टार्ट करेगा। अब क्योंकि यहां पूरी तरीके से आर्टरी नहीं खुली है, जैसे ही हल्का सा ब्लड जाता है ना, तो यहां पे टक टक ऐसे लगता है कोई चीज बज रही है। वो क्योंकि यहां पे प्रेशर से आ, क्या कहते हैं, ब्लड प्रेस हो रहा है और वो बहुत हल्का सा निकल पा रहा है। तो जैसी ही हल्की आर्टरी खुलेगी, साउंड आना से स्टार्ट हो जाएगी। क्यों साउंड आ रही है? क्योंकि पीछे प्रेशर बहुत ज्यादा है, उस प्रेशर जब ये ब्लड निकलता है तो पूरी प्रेशर से नहीं निकल पाता है। तो यहां पर क्या है, कोरोटोकॉफ साउंड, कोरोटोकॉफ साउंड बोलते हैं उसको हम लोग। मैं सिंपल भाषा में बात करूं तो जब स्टेथोस्कोप लगाओगे और यहां पे इस तरह करोगे, इस तरीके से साउंड आएगा कान के अंदर। वो जो पहला साउंड आता है, वो जो पहला साउंड आएगा वो आपको क्या नाप के देगा, सिस्टोलिक प्रेशर, फर्स्ट साउंड। फिस्ट लिख दिया, जो फर्स्ट साउंड आता है यहां पर, फर्स्ट साउंड आना स्टार्ट होता है, वो आपको क्या नाप के देगा, सिस्टोलिक, यानी कि ऊपर वाला, ठीक है। फिर क्या होगा, फिर आप उसको रिलीज करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, धीरे धीरे करके, और एक टाइम ऐसा आएगा ये पूरा खुल जाएगा और साउंड आना बंद हो जाएगा, क्योंकि रास्ता साफ हो गया। और जिस पॉइंट पे साउंड आना बंद होगा तो वो आपको डायस्टोलिक दे देगा। क्लियर हो गया? साउंड का सारा खेल है, टक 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 आवाज आती है। आप उसको हाथ लगा के फील भी कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे ही अभी हाथ लगाओगे ना, बीट नहीं हो रहा है, ठीक है, क्या नहीं हो रहा है, बीट नहीं हो रहा। अभी ऐसे हाथ लगा दो बीट नहीं हो रहा है, लेकिन जैसे ही यहाँ पर करते हो आप, यहाँ बीटिंग सी आने स्टार्ट, हाथ से भी टच कर सकते हो, लेकिन स्टेथोस्कोप वाला ज्यादा बेटर रहता है, तो डायस्टोलिक प्रेशर आ जाएगा, ठीक है। तो लिखा हुआ है आ, कफ प्रेशर जब मोर देन 120 एम एम एच जी हो जाता है, तो ये क्या है अल्टीमेटली, अगर हमारा बीपी 120 से कम है या 120 है और कफ का प्रेशर 120 से ऊपर हो गया तो ये दब जाएगा, ये बंद हो जाएगी ये, है ना, क्योंकि यहां से भी प्रेशर कितना लग रहा है 120। बात को समझना, कॉन्सेप्ट कुछ लोगों को अभी समझ में नहीं आया होगा। ये जो नसें हैं हमारी, यहां पर कितना प्रेशर लगा रही हैं, अगर नॉर्मल कंडीशन है तो 120 का लगा रही है प्रेशर, तो हमको भी बदले में 120 लगाना पड़ेगा तभी दबेंगी ये। और अगर बीपी ज्यादा है तो 120 पे भी पूरी नहीं दबेगी। मान लो किसी का अंदर से प्रेशर 140 है तो हमें 140 का प्रेशर लगाना पड़ेगा, है ना। और जैसे ही वन, 140 से प्रेशर जरा सा भी हल्का होगा, मान लो यहां पर कितना था प्रेशर, यहां प्रेशर है 140, हमने भी यहां पे प्रेशर, इस कफ का प्रेशर भी कितना कर दिया 140। 140 जैसे ही पहुंचेगा हल्का सा कम होगा, 139.9 जैसे ही हल्का सा कम होगा, यहां से ब्लड फ्लो करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि अंदर का प्रेशर ज्यादा हो जाएगा। वो पहला जब ब्लड फ्लो हल्का सा स्टार्ट करेगा, साउंड दे देगा टप, है ना। कॉन्सेप्ट क्लियर, कैसे नापते हैं थ्योरेटिकली समझा दिया पूरा मैंने, ठीक है। इसको आप घर पे आप ट्राई कर सकते हैं। तो यहां लिखा हुआ है when the cuff is inflated so that is stop arterial blood flow. जब कफ इन्फ्लेट होता है, पूरा फूल जाता है ये, तो आर्टेरियल जो ब्लड फ्लो है वो रुक जाता है। No sound can be heard, अब कोई भी साउंड नहीं आ रही होगी। Through the stethoscope placed over the brachial artery. ये भी क्वेश्चन आ सकता है, हम लोग स्टेथोस्कोप को कहां रखते हैं, ब्राचियल आर्टरी पर रखते हैं, ठीक है। अब Korotkoff sound are created by the, uh, pulsatile blood flow through the compressed artery. अब जैसे ही इसको हम हल्का सा रिलीज करेंगे तो यहां से एक साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। Blood flow is silent when the artery is no longer compressed. जब आर्टरी बिल्कुल कंप्रेस नहीं है तो ब्लड प्रॉपर फ्लो करेगा, साइलेंट हो जाता है, कोई साउंड नहीं आता है। क्लियर हो गया। अब देखते हैं यहां पर यही चीजें लिखी हुई हैं। यहां पर the instrument used to record blood pressure is sphygmomanometer. ये क्वेश्चन आ सकता है 1 मार्क्स का। Sphygmomanometer technique practice for accurate measurement of BP. सही बीपी कैसे नापेंगे वो तरीका समझो। ये क्वेश्चन आ सकता है कि सही बीपी नापने का क्या तरीका है। Patient should be seated quietly for at least 5 minute in chair. चल फिर के आया होता है पेशेंट तो हमारी एक्सरसाइज की वजह से क्या होता है, चलने की वजह से ताकत लगती है तो बीपी बढ़ा हुआ हो सकता है, उसको बैठा दो पांच मिनट के लिए कि बॉडी उसकी रिलैक्स हो जाए। Patient should be refrain, refrain मतलब वो स्मोक ना करे और ना ही चाय कॉफी पिए thirty minute before BP checking. अगर पेशेंट स्मोकिंग करके आया है या चाय कॉफी पी के आया है तो उसका बीपी चेक ना करें, वो बीपी बढ़ा हुआ ही होगा उसका, ठीक है। तो कम से कम आधे घंटे से एक घंटे तक पहले तक वो कुछ भी चाय कॉफी या स्मोकिंग ना करे, ठीक है। प्रीसीडिंग द मेजरमेंट, मेजरमेंट से पहले तीस मिनट पहले तक कुछ ना करे वो। Use of cuff that is appropriate to the size of the upper right arm. Upper right arm का जो ये होता है ना, इसका साइज के बराबर कफ होना चाहिए, छोटा नहीं होना चाहिए। The bell of stethoscope, stethoscope इसको बेल कहते हैं, ये जो पार्ट होता है ना इसको क्या बोल दिया, बेल, जहां पर हम नापते हैं। शुड बी लाइटली, धीरे से, बहुत दबा के प्रेस नहीं रखना है। Should be lightly placed over the brachial artery, ये क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। वहां पे जो पल्स आती है, two or more reading separated by two minute should be average. कम से कम आपको दो से तीन रीडिंग लेनी है दो दो मिनट के गैप पे, होता है कई बार, ठीक है ना, बीपी वेरी कर जाता है। Elevated BP must be confirmed on repeated visit, और जब जब आप आते हैं तो आपका जो बीपी बढ़ा हुआ है वो कंफर्म होना चाहिए कि हाँ आपका बीपी बढ़ा हुआ है, तो, तो है, अगर इस बार आए बढ़ा हुआ तो अगली बार आए बढ़ा हुआ नहीं है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। The BP measured should be provided in verbal, जो आपने बीपी मेजर किया या तो वर्बली आप उसे प्रोवाइड करवा देंगे या रिटर्न फॉर्म में प्रोवाइड करवा देंगे, और एडवाइस करेंगे कि कंसल्ट करें फिजिशियन को, किसी डॉक्टर को, अगर बीपी लगातार आपका बढ़ा हुआ है। सिंपल सी चीज, क्लियर है। बीपी आप सब लोग चेक करना, आजकल क्या आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक आ रहा है। अब जिन जिन लोगों के पास मौका है वाला बीपी है ना, मरकरी वाला, तो चेक करना है, सिखा दिया मैंने ये, ठीक है। आ जाओ आगे। Measurement of capillary blood pressure, blood glucose, या सिंपल ब्लड ग्लूकोज बोल सकते हैं। कैपिलरी क्यों बोलते हैं कि हमारी जो ये होती है ना पिन, ये यहां पर आगे क्या है, कैपिलरीज होती है, पिन मारते हैं उस कैपिलरी से ब्लड निकल के आता है, तो कैपिलरी ब्लड ग्लूकोज बोल देते हैं। Okay, blood glucose measurement within a pharmacy can provide valuable information in identifying the individual with abnormal blood glucose level. तो सिंपल सी बात है, ब्लड ग्लूकोज का मेजरमेंट करेंगे फार्मेसी के अंदर तो वो प्रोवाइड करवाता है वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन, है ना। ब्लड ग्लूकोज लेवल आपका पता चल जाएगा तो काफी इंफॉर्मेशन पता चल जाती है कि शुगर है या नहीं है। शुगर होने से कई सारी बीमारियां हो सकती हैं। It help the individual with diabetes and unable to perform his or own. ये जो health screening होती है, यानी कि ब्लड ग्लूकोज को लेकर के जो स्क्रीनिंग कर रहे हैं, ये हेल्प करती है इंडिविजुअल की जिनको डायबिटीज है, पता चल जाता है। दूसरा, या उन लोगों को जो परफॉर्म नहीं कर सकते हैं अपना खुद का ब्लड ग्लूकोज मॉनिटरिंग, यानी खुद ना मशीन वगैरह सही से ऑपरेट नहीं कर सकते हैं, तो फार्मेसी में आकर के अपना चेकअप करा सकते हैं। Pharmacist may send a written report through the patient to the physician for further following up only. ठीक है, फार्मासिस्ट क्या कर सकता है, रिटन रिपोर्ट भेज सकता है पेशेंट के थ्रू कि ये रही आपकी रिपोर्ट, अब आप अपने फिजिशियन के पास चले जाइए, डॉक्टर के पास चले जाइए और उनसे सलाह मशवरा कीजिए। ठीक है, in consulting with the prescriber, कह रहा है कि अगर प्रिस्क्राइबर से कंसल्ट कर रहा है डायबिटीज के बारे में, the pharmacist can counsel the patient, ठीक है, regarding the management of the disease. जब एक पेशेंट प्रिस्क्राइबर से पास चला गया, डायबिटीज बता दी, उसने दवा लिख दी, उसके बाद फार्मासिस्ट काउंसलिंग कर सकता है ना, काउंसलिंग के बारे में भी हमने पढ़ा हुआ है, पेशेंट को उसकी बीमारी के बारे में कि कैसे उसे मैनेज करेगा, कैसे ठीक करेगा। Measurement of capillary blood glucose has become simple with the recently introduced glucometer. जो आजकल के ग्लूकोमीटर हैं, जो आजकल के ग्लूकोमीटर हैं, उनसे चेक करना बहुत ही आसान है। ग्लूकोमीटर कैसे होते हैं, ये देखो, ये होता है ग्लूकोमीटर, दिख रहा है ये। तो ये मशीन देख रहे हो, लगभग इस टाइप से मिलती जुलती मशीनें तुम सब लोगों ने देखी होंगी। देखी है कि नहीं देखी है, फटाफट कमेंट करके बताओ, क्या चेक किया है कभी इस टाइप की मशीन या इससे मिलती, आ, मिलती जुलती मशीन में। सिंपली होता क्या है, ये मशीन ऑफ होती है और ये देख रहे हो, ये, ये इस टाइप का ये रहता है, इसको आगे से ऐसे खोल देते हैं, खुल जाता है, आगे निडल होती है, ठीक है। एक्चुअली होता क्या है, इसको ऐसे ले करके इसका ढक्कन ऐसे खोलते हैं और इसको इसके अंदर फिट कर देते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर ऐसे फिट कर देते हैं और इसके आगे का ये गोल हटा के हटा देंगे और इसे बंद कर देते हैं इस तरीके से। इसके नीचे ना छेद होता है, ऊपर से उसको ऐसे पेन की तरह दबा देते हैं, फिर ये बटन होता है यहाँ पर, फिर इसको ऐसे पकड़ करके ना स्प्रिट से साफ करके ऐसे इसके ऊपर ऐसे करके ये वाला बटन को दबाते हैं तो खट निडल आके लग के जाती है और हम ब्लड निकल आता है। उस ब्लड को हम लोग क्या करते हैं, ये ऑफ होता है, इस स्ट्रिप को जैसे एरो लगा हुआ है ऐसे पकड़ करके ऐसे यहाँ पे घुसा देते हैं। जैसे इसको घुसाएँगे इसके अंदर ये मशीन चालू हो जाती है, चालू हो जाएगी और जो ब्लड हमारा निकला हुआ होता है ना, तो जब ये इस, ये जो स्ट्रिप है जब इसमें लगी हुई है उसी समय उसको हम लोग यहाँ लगा देते हैं इस हरे हरे वाले पे। तो होता क्या है, यहाँ पर रिएक्शंस होती हैं, उसका बताऊँगा कॉन्सेप्ट क्या होता है। उस रिएक्शन को रीड करता है और वो क्या दे देता है, ग्लूकोज का लेवल दे देता है, ठीक है। ये तो हो गया अपना ग्लूकोमीटर। ये क्या है, ग्लूकोमीटर, this is, ये हमें उसी समय जिस समय नापा है उस समय हमारी बॉडी में जो ब्लड का ग्लूकोज लेवल है वो कितना है उसके बारे में बताता है। अच्छा, ब्लड का ग्लूकोज पर्टिकुलर इंस्टेंट में हो सकता है हमने खाना ना खाया हो तो कम होगा, हो सकता है हमने मिठाई बहुत ज़्यादा खा ली तो ज़्यादा होगा, तो कई बार ऐसा वेरी करता है। तो वो क्या है, कई बार एग्जैक्ट रीडिंग नहीं होती है। तो आजकल एक टेस्ट आ रहा है H B A one C के नाम से, ये कॉस्टली होता है थोड़ा सा। ये जो टेस्ट होता है ये हमको पिछले थ्री मंथ ठीक है ना। एक्चुअली ये वन एसी जो प्रोटीन होता है, हीमो, एचबी का मतलब हीमोग्लोबिन हो गया है, और एक हीमोग्लोबिन की लाइफ साइकिल, एचबी की लाइफ साइकिल कितनी होती है, 120 डेज की तो होती है, है ना। तो कॉन्सेप्ट ये है कि वो जो हीमोग्लोबिन जब तक जिंदा रहा या पिछले 3 महीने में उसने कितना शुगर कैरी किया है, है ना, तो उसका एक एवरेज निकल के आ जाता है। तो ये डाटा एग्जैक्ट माना जाता है, इसमें पिछले 3 महीने का एक साथ निकल के आता है। तो आपका कभी कम ज्यादा हो रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता। तो आजकल एक ये टेस्ट बड़ा कॉमन होता है, ये लैब में जाकर करना पड़ता है आपको, ठीक है। इसकी भी आजकल मशीन आ गई है मार्केट में, कॉस्टली है, ठीक है। बात समझ में आई? तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे, ओके, ग्लूकोमीटर होगा, ग्लूकोमीटर दिखा दिया मैंने। Who should have blood glucose measure, किसका ब्लड ग्लूकोज लेवल को मेजर करना है? तो patient who are expressing anxiety about the development of DM, जिन लोगों को बहुत ज्यादा स्ट्रेस अचानक से बढ़ रहा है तो हो सकता है कि डायबिटीज मेलाइटिस यानी कि उनका, अ, जो ब्लड शुगर है बढ़ने वाला हो। Patient hyperglycaemia was controlled by either diet alone और बाय ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स। जिनको हाइपरग्लाइसेमिया हो गया है, डायबिटीज हो गई है, केवल डाइट की हेल्प से या ओरल हाइपोग्लाइसेमिक ड्रग्स, जो ड्रग्स आती हैं हम लोगों ने पढ़ भी रखी हैं, ठीक है ना, <clears throat> जो डायबिटीज की ड्रग होती है, एंटी डायबिटिक ड्रग्स होती है, उसकी हेल्प से हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। Individual who are diabetic require regular blood glucose monitoring for evaluating the drug therapy. जो डायबिटिक है उनको रेगुलर बेस पे अपना, अ, ब्लड के ग्लूकोज को मॉनिटर करना होता है, इससे ये पता चल, पता चल सके कि जो दवा खा रहे हैं वो कितनी इफेक्टिव है। Individual showing symptoms of diabetes such as polyuria, अगर किसी ने को नहीं पता कि उसको डायबिटीज है कि नहीं है, लेकिन उसको बहुत ज्यादा पेशाब आ रही है, पॉलीफेजिया है, थकान लग रही है, वेट लॉस हो रहा है, पॉलीफेजिया में एक तरह से कंडीशन आ जाती है, भूख वाली होती है, तो उससे हमको पता चलता है कि क्या है, डायबिटीज है या नहीं है। तो ये लक्षण जब होते हैं तो भी हम डायबिटीज का चेक कर सकते हैं। तो किन किन का हमें चेक करना है, ये सब लोगों का हमको डायबिटीज चेक कर सकते हैं। Blood glucose screening should not be perform by pharmacist on, किनका नहीं करना है, जो लोग 18 साल से नीचे हैं उनको क्यों करना, उनको नहीं होगा भाई, ठीक है। Person with visible evidence of infection on fingers and nail, उनके हाथों में और नेल्स में कुछ इंफेक्शन दिख रहा है, उनका नहीं करेंगे आप। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड, भाई उसमें आप निडल छेदेंगे तो सही नहीं है ना। या इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड इंडिविजुअल, जिनका इम्यून सिस्टम कमजोर है, या जो लोग इम्यूनो सप्रेसेंट ड्रग खा रहे हैं या ऐसी दवाइयां खा रहे हैं जिनकी वजह से उनका इम्यून सिस्टम सप्रेस हो गया है, हल्का पड़ गया है, ऐसे लोगों का भी आप क्या नहीं करेंगे, परफॉर्म नहीं करेंगे दिस डायबिटिक टेस्ट। तो क्वेश्चन आता है फिर how to measure blood glucose level, जैसे कि how to measure BP था तो उसमें ये वाला डिवाइस है हमारे पास, कॉन्सेप्ट बता ही दिया है मैंने, ठीक है। होता क्या है, इसको खोलेंगे, इसको लगाएंगे, निडल होती है, फिट कर देंगे, ऊपर बटन वाला सिस्टम होता है, खोल इसको दबा देंगे, ठीक है। फिर इस स्ट्रिप को लेंगे, इसके अंदर डालेंगे, चालू हो जाता है। जैसे यहाँ पे चालू स्टार्ट दिखाएगा वैसे ही इसको लेकर के यहाँ पे आप पिन मारेंगे, ब्लड आ जाएगा, उसको आप यहाँ रख देंगे, खत्म, रीडिंग आ जाती है। तो कह रहा है to measure blood glucose a device called glucometer is required. आजकल क्या है, जो डिवाइस है इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लूकोमीटर कहते हैं। अब यहां पर एक बात समझनी है, ये क्वेश्चन आ सकता है, आजकल ग्लूकोमीटर का जो फंक्शन होता है ना वो एम्पेरोमेट्री प्रिंसिपल पे, यानी कि करंट, यस करंट, यहाँ पे जब रिएक्शंस होती है ना तो उसे करंट पैदा होता है और उस करंट को ये मेजर करता है, है ना, सोचने वाली बात, करंट मेजर कर रहा है। बट सवाल ये है कि क्या ये हमेशा से ऐसे था? तो आंसर है हमेशा से ऐसा नहीं था। तो एम्पेयर, एम्पेयर मतलब क्या होता है? करंट होता है। एम्पेयर मतलब क्या होता है? करंट होता है, ठीक है ना। तो आजकल नाउ डेज ये ऐसा होता है, पहले ऐसा नहीं था। जो पुराने ग्लूकोमीटर थे, बता रहा हूं उसके बारे में, एम्पेरोमेट्री का मतलब क्या है? ब्लड ग्लूकोज, जो खून का ग्लूकोज है और जो एंजाइम, ठीक है ना, वो रिएक्ट करते हैं, जो यहाँ पे एंजाइम लगा रहता है वो रिएक्ट करते हैं टू जनरेट इलेक्ट्रिक करंट, वो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट करते हैं। And the number of electrons, भाई इलेक्ट्रॉन करंट कैसे जनरेट होता है? फिजिक्स पढ़ी है ना, जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है तो करंट जनरेट करते वक्त जो इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है ना, number of electron is read to calculate the glucose concentration. अब डिटेल में नहीं जाएंगे, सिर्फ इतना समझो अभी यहां पर। बट अर्ली, लेकिन पहले की बात करें जो ग्लूकोमीटर होते थे, blood glucose strip is based on, ये जो स्ट्रिप होती थी बेस्ड होती थी फोटोकेमिकल मेथड, फोटोकेमिकल है ना, light, which uses the changes of colour of blood glucose and enzyme reaction. तो यहाँ पे जैसे हम ब्लड ग्लूकोज डालते थे और एंजाइम होता था उसका रिएक्शन होता था तो कलर चेंज हो जाता था, उस कलर को ये मशीन डिटेक्ट करती थी कलर का लेवल कितना चेंज हुआ है, और उसके अकॉर्डिंग वो क्या करती थी फिर ग्लूकोज की रीडिंग बताती थी। लेकिन उसमें क्या था, कई सारे प्रॉब्लम्स थी, कई सारी खामियां थी, ठीक है ना, तो इसीलिए उसको क्या कर दिया गया, अब धीरे धीरे हटा दिया गया है। ये जो आजकल नई लेटेस्ट आ रही है वो एम्पेरोमेट्री पे बेस्ड है। अब सिंपल क्या करना है, ग्लूकोमीटर स्ट्रिप का इस्तेमाल किया जाता है, ये ग्लूकोमीटर स्ट्रिप है, ठीक है। This glucometer strip possess a hollow place और एन आइडेंटिफाइड प्लेस, है ना, ये जो जगह है इसको हॉलो प्लेस या आइडेंटिफाइड प्लेस कहते हैं, where a blood drop should be placed. यहां पर हमको ब्लड का ड्रॉप लगाना होता है। The blood react with reagent, वहां पे जो रिएजेंट मौजूद है ग्रीन ग्रीन पार्ट के अंदर, उसके साथ ब्लड हमारा क्या करेगा, रिएक्ट करेगा in the identified space and colour change, पुराना वाला होगा तो कलर चेंज हो जाएगा और करंट जनरेटेड, या और नए वाली टेक्नोलॉजी है तो करंट जनरेट होगा जो कि डिटेक्ट किया जाएगा ग्लूकोमीटर के द्वारा और वो हमको रीडिंग दे देगा। ठीक है, क्लियर है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है अच्छे से। अब before measuring the glucometer, before measuring यानी कि ब्लड शुगर लेवल नापने से पहले glucometer should be placed in safe and comfortable place, इसको स्टेट टेबल पे प्रॉपर रखना है। Insert the strip into the device, उस जो स्ट्रिप है, ठीक है ना, ये जो स्ट्रिप है इस स्ट्रिप को इसके अंदर डाल दो कह रहा है, ठीक है। This will turn on the machine, इससे मशीन ऑन हो जाती है। Sterilize the finger with antiseptic agent, alcohol या वो लेकर के फिंगर को साफ कर लेंगे। Prick the finger with safe disposable, आप निडल की हेल्प से पिक कर सकते हैं, ठीक है। डिस्पोजेबल लांसेट और प्लेस the drop, है ना, लांसेट और डिस्पोजेबल लांसेट की बात कर रहा है तो इसी की बात कर रहा है, ये जो हम लगा दिए हैं ना आगे।
प्रिक करेंगे, उसके बाद इसको निकाल के फेंक देंगे, दूसरे पे इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है। And place the drop of blood on the strip at the loading place, उस ग्रीन वाले पार्ट में ब्लड रख देंगे। Machine gives the result within five to thirty second, पाँच से तीस सेकंड के अंदर मशीन हमको रीडिंग दे देती है। तो जिन लोगों ने कर रखा है उनके लिए ये हलवा हो गया होगा, ठीक है ना। अब the fasting glucose level, fasting मतलब जब हम खाली पेट होते हैं, रैंडम ग्लूकोज लेवल एक रैंडम ग्लूकोज, अब खाना खा लिया है और पूरा पेट खाली भी नहीं है, पेट पूरा भरा भी नहीं है। और एक होता है पोस्ट प्रांडियल ब्लड शुगर, यानी कि खाना खाने के दो घंटे बाद लगभग, ठीक है ना। ये तीन तरीके से हम लोग ग्लूकोज की रीडिंग लेते हैं। इसीलिए जब भी आपको ग्लूकोज कई बार डॉक्टर होगा वो कहेगा दिन में चार रीडिंग लेने के लिए बोलेगा। चार कैसे? एक सवेरे बोल देगा खाली पेट, फिर खाना खाने के बाद, ठीक है ना, यानी कि सवेरे ले लिया, नाश्ता वास्ता हो गया आपका, और दोपहर में जब आप खाना खा लें या सुबह का अच्छे से खाना खा लेंगे तो खाना खाने के दो घंटे बाद ले लेंगे। फिर एक शाम को बोल देगा चार पाँच बजे खाना खाए हुए काफ़ी टाइम हो जाता है, फिर एक रात में। तो इस तरह से तीन दिन में तीन या चार रीडिंग के लिए डॉक्टर बोलता है जब ग्लूकोमीटर से चेक करते हैं। The values of capillary blood glucose measure should be provided in verbal, तो कह रहा है वैल्यू को हमको या तो मुंह से बता देंगे या रिटन फॉर्म में बता देंगे। To consult a physician if there is high blood glucose level, और कह देंगे कि आप अपने, अ, फिजिशियन को कंसल्ट करें अगर ब्लड का ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ है तो। क्लियर है बातें? ठीक है, तो चीजें पड़ी हुई हैं, थोड़ा सा लग रहा होगा चीजें हमें पता है, अगर लग रहा है कि चीजें पता है तो वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके भी देख सकते हैं ना, ऑप्शन आता है, पता है ना, ऑप्शन सेटिंग होती है यूट्यूब के अंदर, तो वीडियो फास्ट करके भी देख सकते हैं अगर लग रहा है कि हमारा पड़ा हुआ है। Body mass index, very simple. Body mass index is statistical measure of body fat. तो याद रखेंगे जो बीएमआई है वो हमको ये बताता है कि हमारी बॉडी में फैट कितना है, based on height and weight. हमारी हाइट और वेट के हिसाब से बताता है कि हमारी बॉडी में फैट कितना है। BMI is the most widely used diagnostic tool, सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है ये टू आइडेंटिफाई वेट प्रॉब्लम, है ना, लोग मोटापा है या नहीं है उसको पता करने के लिए। Whether individual are underweight, overweight और ओबीस, कि वो अंडरवेट है, ओवरवेट है या ओबीस है। ओबीस मतलब मोटापा आ गया, ओवरवेट का मतलब वेट ज्यादा है लेकिन मोटापा नहीं है अभी। अब सब लोग चेक करेंगे, <laughs> ठीक है, मैंने कहा था सब लोग चेक करोगे, यहीं वीडियो रोकोगे। तो क्या फॉर्मूला है ब्रिटिश सिस्टम या इसको हम इंपीरियल सिस्टम भी कहते हैं। इसमें हम लोग क्या करते हैं, जो बीएमआई की वैल्यू कैसे निकालते हैं, सेवन जीरो थ्री, वेट लेते हैं पाउंड्स में और हाइट लेते हैं इंचेस में। तो ये तो अभी तुम लोग नहीं कर पाओगे, तुम लोग ये करोगे, फटाफट वीडियो पॉज करके देखना। आपका वजन किलोग्राम में आपको पता ही होगा, आपकी हाइट मीटर में होनी चाहिए, यानी कि अगर आपकी हाइट 176 सेंटीमीटर है, सेंटीमीटर है अगर, तो मीटर में कितनी हो जाएगी, 1.76 मीटर, है ना। अब फटाफट इसको कैलकुलेट करके देखो, अगर आप आ, की वैल्यू लेस देन 16.5 है तो आप सीवियरली अंडरवेट है, यानी कुपोषण के शिकार हैं। अगर आपका वेट मतलब बीएमआई की इसकी जो वैल्यू आ रही है वो 16.5 से 18.4 के बीच में आ रही है तो आप अंडरवेट यानी कि वजन आपका कम है, थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए। अगर आपकी वैल्यू 18.5 से 24.9 के बीच में आ रही है तो आप नॉर्मल हैं, ठीक है। और अगर आपकी वैल्यू 25 से 30 के बीच में आ रही है तो आप ओवरवेट हैं। और अगर आपकी वेट 30 से 34 के बीच में आ रही है तो ओबीस, मोटापे के पहले उसमें है कैटेगरी में। 35 से 40 के बीच में आ रही है तो दूसरी कैटेगरी में, 40 के ऊपर हो गया है तो आप तीसरी कैटेगरी में पहुँच गए हैं। फटाफट कितने बच्चों ने चेक कर लिया, फटाफट बताओ कौन कौन मोटा है, पतला है या अंडरवेट है। चेक कर लिया? नहीं किया कि नहीं किया? <laughs> बहुत से लोगों ने कर लिया, खासकर वो लोग जिन लोगों को लग रहा हो कि हाँ थोड़ा सा मोटापा है मेरे अंदर, उन लोगों ने पक्का चेक कर लिया होगा, क्योंकि मैंने भी चेक किया था, ठीक है, और मैं इसी कैटेगरी में हूँ, <laughs> ओवरवेट में हूँ मैं, ठीक है। तो <laughs> बात समझ में आई। तो अब आप ये बीएमआई तो किसी का भी करवा सकते हो कि भैया आप मोटापा है कि नहीं, मैं थोड़ा कह रहा हूँ साइंस कह रही है, देख लो, चेक कर लो, खुद से चेक कर लो, ठीक है। Measurement of peak expiratory flow rate, जो जो सिगरेट पी रहे हैं ध्यान दें इस बात को, छोड़ दें सिगरेट पीना। और यकीन नहीं आ रहा ना तो ये पता करना ये मशीन कहीं ना कहीं आसपास आपके होगी। सिगरेट पी रहे हो और लग रहा है कि हमें कोई दिक्कत नहीं है तो ये मशीन से चेक कर लेना, नॉर्मली मिल जाएगी। ये मशीन में होता क्या है, सिंपली बता देता हूँ, ये माउथ पीस होता है, ये इसमें एक रेंज होती है, ये देख रहे हो, ये ये इसमें हल्का सा ये एक तरह का इसके अंदर वो पड़ा रहता है हुक टाइप का, बहुत फ्री रहता है ये। यहाँ पे जब आप इसको ऐसे ऐसे पकड़ते हो, ऐसे एकदम स्ट्रेट, और पूरी ताकत से फूंक मारते हो, पूरी ताकत से फूंक मारोगे, ये शुरुआत में यहाँ पे होता है। जब आप फूंक मारते हो, फूंक मार के कहाँ तक पहुंचा, आपने फूंक मारा सपोज यहीं तक रह गया, या हो सकता है यहाँ तक रह गया, या हो सकता है यहाँ तक पहुंच गया। तो इसमें तीन जोन है, ठीक है। शुरुआत में यहाँ रहेगा, आपने फूंक मारा और आपका इस रेड जोन के अंदर ही रह गया, मतलब ये मार्कर अगर आपका रेड जोन के अंदर ही रह गया, मतलब आप मान के चलो लंग्स आपके बोलने वाले हैं, ठीक है। और ये आपने फूंक मारी, ये जो मार्कर है, ये जो मार्कर है ये आपका येलो जोन में आ गया, वैल्यू दे रखी है, तो मतलब आप खतरे में हैं अभी। और ये अगर आपका ग्रीन जोन में आ गया, इस वाले जोन में आ गया, तो मतलब आप ठीक हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपके लंग्स ओके हैं, तो चेक कर सकते हो, ठीक है ना। तो सिगरेट पीने वाले ये काम जरूर करें, अगर कोई नहीं कर रहा है, मतलब सिगरेट पीने मैं नहीं कर रहा, आप लोग पीते हो, आप लोग जानने वाले पीते हो, या जो बच्चे लोग पी रहे हैं, बच्चे मतलब बच्चा नहीं कहूँगा, जो कोई पी रहा है, खैर नहीं पीते तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है, क्योंकि आजकल ट्रेंड चला दिया सब लोगों ने, तो कर लेते हैं। फुल फॉर्म बेटा पक्का याद रखेंगे, ठीक है ना, जरूरी है।
क्या बोल रहा है? ड्यूरिंग अस्थमा, तो होता क्या है जनरली, एक तो स्मोकर्स के साथ भी रहता है प्रॉब्लम अस्थमा के टाइम पर, या सीओपीडी जो कि हम लोग पढ़ चुके हैं, ये दोनों केस हम लोग पढ़ चुके हैं। इसके टाइम में क्या होता है, जो हमारे जो वो होती हैं लंग्स की जो ब्रोंकियल्स वगैरह होती हैं, वो क्या कर जाती है, कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाती है ना, हवा वगैरह सही से नहीं निकलती वहां से। Patient will have decreased airway ventilation, उनका हवा जो वेंटिलेशन होता है, उनका जो एरिया होता है वो कम हो जाता है ड्यू टू ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन, वो कॉन्स्ट्रिक्ट कर जाता है। ब्रोंकिया जो होती है, ब्रोंकिया होती है सिकुड़ जाती हैं वो। इन सच सिचुएशन, ऐसी सिचुएशन में peak expiratory flow rate is a useful device, ये डिवाइस यूजफुल है टू एसेस, ये जांचने के लिए the lung function in such patient. अब मान लो किसी को शुरुआत है, किसी को शुरुआत है, वो स्मोकिंग नहीं करता, कुछ नहीं करता, और वो गया, उसने कहा कि यार कुछ प्रॉब्लम से लगती है मेरे को, ऐसा लगता है कि सांस में कुछ दिक्कत है। उसने कहा अच्छा ऐसी बात है, लो फूक मारो इसमें। उसने फूक मारी और उसकी फूक यहाँ तक आई। वो कहेगा भाई तुम तो यार कुछ करते नहीं हो और ये तुम यहीं तक फूक मार पा रहे हो, डॉक्टर को दिखाओ, कुछ गड़बड़ है, कुछ मामला है ना, पता चल गया पहले ही, इससे पहले कि ये कंडीशन और क्रिटिकल होती तो पता चल गया पहले ही। तो इस तरीके से पता चल गया ये। तो समझ में आई बात क्या हो सकता है। तो किस सिचुएशन में अस्थमा है या सीओपीडी है या आपको सांस की कोई प्रॉब्लम लग रही है तो आप इसको चेक कर सकते हैं इसकी हेल्प से। अब this test also help patient and pharmacist in identifying the usefulness of bronchodilators, यानी कि ब्रोंकोडायलेटर जो मेडिसिन आप खा रहे हो वो कितनी आपके ऊपर असरदार है, कितनी आपके ऊपर असर कर रही है। खाने के बाद दो चार दिन का जब फूंक मारोगे क्या वो इंप्रूव हुआ, वो भी चेक कर सकते हैं, ठीक है। In the management of asthma और सीओपीडी के मैनेजमेंट में peak flow meter is small device, छोटा डिवाइस होता है use to measure the person maximum speed of expiration, यानी फूंक मारने की ताकत ज्यादा कितनी है भाई, जितना आपका लंग्स के एयरवेज खुले रहेंगे, रास्ते खुले रहेंगे, उतनी ताकत से आप फूंक मार पाओगे, है ना। PFR reading are useful in determining the lung functionality, आपका लंग्स कैसे काम कर रहे हैं, सीवियरिटी ऑफ अस्थमा, आपके अस्थमा के कितना सीवियर है, सिम्टम्स एंड ट्रीटमेंट ऑप्शन, क्या सिम्टम्स हैं और क्या ट्रीटमेंट होना चाहिए, तो वहां से एक आइडिया लग जाता है। तो ये हमारे पास इसको मेजर करने के लिए क्या तरीका बता रहा है, check to place the peak flow meter pointer at zero, कि ये जीरो पर रखा हो, मतलब सबसे नीचे पर हो, जीरो पर हो, ठीक है, फिर सिक्सटी पे आ जाता है, ये नीचे वाला जीरो माना जाता है, ठीक है। मेक the patient stand और सिट, पेशेंट को ऐसे सीधा खड़ा कर दो या बैठा दो, ठीक है। Hold the peak flow meter level horizontally, उसको ऐसे हॉरिजॉन्टल रखेंगे, and keep the finger away from the pointer, ये नहीं कि इसको पकड़ते वक्त ऐसे पकड़ा, पॉइंटर को ही पकड़ लिया, ऐसे पकड़ना है इसको ताकि पॉइंटर फ्रीली मूव कर सके। आस्क द पेशेंट, पेशेंट से बोलो to take a deep breath, गहरी सांस ले, ठीक है, एंड क्लोज द लिप्स, लिप्स को बंद करके केवल यहाँ पे कितना जाए, इसका केवल मुंह, माउथ पीस जो होता है वही मुंह में जाए, फर्मली उसके अराउंड, उसके अच्छे से पकड़ ले माउथ पीस लिप्स से, ठीक है। Then ask the patient to blow as hard as possible, जितनी ताकत है उतनी ताकत से फूंक मारो। Look at the pointer and check the reading, pointer की तरफ देखो और फिर रीडिंग चेक कर लो, बात खत्म हो जाएगी। रीसेट द पॉइंटर बैक, वापस से जीरो पे लेके आओ और उसको दो से तीन बार ये करवाओ, रीडिंग दो तीन बार लेनी है हमें, हो सकता है एक बार सही से नहीं मार पाया फूक। The higher P F R value indicate patient are well, अगर वैल्यू हाई है, यानी कि हाई मतलब कहाँ आठ सौ तक जा रही है, तो मतलब वो सही है, है ना, आठ सौ तक जा रही है तो, तो वो सही है। और अगर वैल्यू लो है तो मतलब उसे बीमारी है, यानी कि उसकी टोटल वैल्यू है जो आठ सौ है, उस आठ सौ का, आठ सौ की वैल्यू के आसपास अस्सी से सौ परसेंट तक की वैल्यू है टोटल वैल्यू का, तो वो सिम्टम फ्री है। पचास से अस्सी परसेंट है टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू कितनी है आठ सौ, टोटल वैल्यू कितनी है आठ सौ, उस आठ सौ का, आठ सौ का अस्सी परसेंट निकाल लो, अस्सी से सौ परसेंट की वैल्यू के बीच में है तो सिम्टम फ्री है। पचास से यानी कि पचास हो गया कितना चार सौ, चार सौ से अस्सी परसेंट के बीच में है तो कंडीशन थोड़ी गड़बड़ है। और अगर पचास परसेंट से नीचे है यानी कि चार सौ से नीचे है तो कंडीशन क्रिटिकल है। फिर बात समझ में आ रही है। अब यहां पर कुछ डाटा दे रखा है, तो ये मत समझना कि हर किसी के लिए सेम होता है। इस पीएफआर की जो वैल्यू होती है मैन वुमेन में थोड़ी अलग-अलग होती है, प्लस एज और हाइट का फर्क पड़ता है। जैसे कि सिंपल सा उदाहरण लूं मैं, वुमेन के केस में एक बीस साल की जो लेडी है, फीमेल है और पचपन हाइट है, उसका तीन सौ नब्बे जाएगा, ठीक है, और जो पचहत्तर है जिसका, उसका फाइव ट्वेंटी नाइन, एक मिनिमम रेंज आ जाएगी उसकी, ठीक है ना। और वहीं पर आपकी जो मैन की बात करें तो उसमें फाइव फिफ्टी फोर और सेवन फोर्टी है, ठीक है। फिर देखो समय के साथ ये ऑटोमेटिक चीजें घट रही हैं, समय के साथ ऑटोमेटिक चीजें घट रही हैं, और जब सत्तर की एज आ गई है तो ऑटोमेटिक ये चीज घट गई है, तो नॉर्मल जो नॉर्मल रेंज है वो घट के नीचे आ जाएगी। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? और ये वैल्यू किसमें होती है, लीटर पर मिनट में होती है, कि कितनी हवा लीटर पर मिनट आपने फूंक मार दी है। अब बात करते हैं early detection, जो हमारे में एक टॉपिक है। क्या मतलब early detection का, हम सबको पता है, स्क्रीनिंग कर ली है तो हमको पहले ही पता चल गया कि ये बीमारी होने वाली है। क्लियर है? तो what is early detection? Detection of disease, या यूं कह ले early detection, early detection of disease, early detection of disease is before it causes symptom. इससे पहले कि वो अपने सिम्टम दिखाए, उससे पहले हम उसको डिटेक्ट कर लें, है ना। बीपी हल्का सा बढ़ा हुआ था, हमने डिटेक्ट कर लिया, वो सिम्टम नहीं दिखा पाया अपने, हमने डिटेक्ट कर लिया, उसको हम लोग कहते हैं early detection. क्या नीड है? Need for early detection, इसकी जरूरत क्या है? There are many incurable disease, बहुत सारी इनक्योर जिनका इलाज नहीं हो सकता, जैसे कि कैंसर, डायबिटीज लाइलाज बीमारी है, ठीक है। बीपी भी जब एक बार हो जाएगा फिर इलाज नहीं है उसका, उसको भी कंट्रोल कर सकते हो। And last stage of this disease, और एक तो ये इनक्यूरेबल है, इनका इलाज नहीं है, और अगर ये अपनी लास्ट स्टेज पर है बीमारियाँ तो फाइनली लॉस ऑफ लाइफ, मौत ही हो जाएगी, तो बेटर है ना हो, ठीक है ना। सो इट इज इंपॉर्टेंट, इसीलिए जरूरी है to detect the disease and eradicate, मतलब खत्म कर दें उसको अर्ली स्टेज में ही, उस बीमारी को पहले डिटेक्ट करके अर्ली स्टेज में खत्म कर दें, ठीक है, इसलिए इसकी जरूरत है। तो मैंने क्या कहा, अभी आप कहोगे सर ये तो हमें पता है, ये पता भी है, लिख भी लोगे, अब बस देख लो एक बारी, ठीक है, तो लिखने में आसानी हो जाएगी। अच्छा ये सारे पॉइंट हमें डालने हैं एग्जाम में। बेनिफिट क्या अर्ली, early detection के, some people would like to know whether they have greater risk of getting hereditary disease so they can make certain decisions early. तो होता है कुछ लोगों को जेनेटिक होता है, अस्थमा हो गया जेनेटिक, बीपी हो गया जेनेटिक, कई सारी चीजें, डायबिटिक जेनेटिक होता है, तो उनको पता है कि हमको ड-, ये चीजें हो जाएँगी, तो वो पीपल जानना चाहते हैं, would like to know whether they have greater risk of getting hereditary disease, क्या उनको होने की जब संभावना ज्यादा है, ठीक है ना, बेनिफिट्स, तो उसको क्या कर सकते हैं, रेगुलर बेस पे चेक कर सकते हैं। तो they can make certain decisions early, तो वो जल्दी ही अपने डिसीजन ले पाएँगे रेगुलर चेक करके। It allows family to learn about the resources for fight against the disease, ठीक है, जब उसको हो गया है बीपी तो अब वो सारी चीजें उस तरीके से सोचेगा, अपने किचन से लेकर हर एक जगह, ठीक है। Uh, it allow, ये फैमिली को अलाउ करते हैं लर्न अबाउट द रिसोर्सेस, वो सारे रिसोर्सेस पढ़ती है, समझती है, जिससे कि फाइट कर सके इस बीमारी से। बीमारी मेडिसिन खाओगे तो महँगी पड़ेगी, नॉर्मल ही इलाज कर लो तो ज़्यादा अच्छा है। It can lead to better outcome, है ना, अगर पहले पता चल गया है तो आज के जो ठीक होने के परिणाम बहुत अच्छे होते हैं, जल्दी ठीक हो जाओगे। It prevent loss of life, मौत नहीं होगी इससे। It prevent incurable chronic disease, आपको डिजीज चौथी या उस स्टेज तक नहीं पहुँच पाती है कि वो फाइनली इन, आ, एक, आ, क्या ना हो सके, आ, इट इनक्योर, जो इसका इलाज ना हो सके, ठीक है, उस स्थिति में नहीं पहुँचती है। Treatment is more effective in early stages of disease, और अगर आप उसका इलाज कराते हो अर्ली स्टेज में तो काफ़ी सस्ता होता है और अच्छा हो जाता है। बात समझ में आ रही है? Examples of early detection test क्या क्या है, जैसे कि नेट टेस्ट है, न्यूक्लिक एसिड टेस्ट एचआईवी के लिए होता है। सर्वाइकल कैंसर के लिए पैप स्मीयर टेस्ट होता है, पैप स्मीयर टेस्ट, ठीक है। ट्यूबरकुलिन टेस्ट टीबी के लिए होता है, इंटरफेरॉन गामा रिलीज एसे टीबी के लिए है। फिट टेस्ट यानी कि faecal immunochemical test bowel cancer के लिए है, जो बॉवल मतलब हमारा जो इंटेस्टाइन वगैरह रहेगा। और FOB test faecal occult blood test, ये भी किसके लिए है, बॉवल कैंसर के लिए है, ठीक है। तमाम टेस्ट होते हैं, तो ये टेस्ट हम लोग कर सकते हैं। नो डाउट ये टेस्ट हमारे फार्मेसी के उसमें नहीं हो सकते, लेकिन हम इनको कंसल्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे early detection की बात हो रही है, ठीक है।
अब स्क्रीनिंग फॉर कैंसर, कैंसर एक क्या होता है, सेल की एबनॉर्मेलिटी है, अनकंट्रोल ग्रोथ होती है। तो early detection की बात करें तो यहाँ फिर मैं कह रहा हूँ बात हो रही है early detection की। तो early detection की बात करें तो ब्रेस्ट कैंसर का आप अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। It is a very common malignancy among women, womens के अंदर काफी कॉमन है। ब्रेस्ट कैंसर होता है, ब्रेस्ट कट करके हटानी पड़ती है। Those who have a family history of breast cancer have highest risk, ठीक है। जिन लोगों को पता है कि हमारी फैमिली में हमारी मदर को उनको हुआ था ब्रेस्ट कैंसर, तो संभावना है कि बेटी को भी हो जाए, तो वो लोग अपना रेगुलर चेकअप करा सकते हैं। प्रोस्टेट कैंसर मेल्स के अंदर बहुत कॉमन है। It occur in prostate, prostate gland जो होती है, है ना, पाई जाती है हमारे जेनिटल उसमें पार्ट्स के अंदर। It cause of death in male, it cause, ये कई बार मौत का कारण भी बनती है। Cervical cancer, all sexually active women should get a pap smear test to check for cervical cancer, ठीक है। जितनी भी सेक्सुअली एक्टिव वुमेन है, ऑब्वियसली बात है जिन लोगों की शादी हो गई है, बच्चे हो गए हैं, तो सेक्सुअली एक्टिव हैं वो, तो उनको ये टेस्ट कराना चाहिए सर्वाइकल कैंसर वाला, ठीक है। किडनी कैंसर, किडनी का कैंसर भी होता है। A urine test may be perform to see if blood present, urine test कराया सकता है कि यूरिन में ब्लड तो नहीं है। Blood test, CT scan and intravenous, uh, pyelograms are some of the other procedure used to detect the kidney cancer. तो आप ये सारी बातें लिख सकते हैं या सीधा-सीधा टेस्ट के नाम लिख सकते हैं जब early detection की बात आती है। फिर आता है colorectal cancer, person who has at higher risk of colorectal cancer such as diabetic, जिनको डायबिटिक है उनको कोलोरेक्टल कैंसर यानी कि जो कोलोन और रेक्टल वाला कैंसर होता है वो होने की संभावना ज्यादा होती है। अब स्क्रीनिंग फॉर लाइफस्टाइल डिजीज, ये तो कैंसर की बात होगी। लाइफस्टाइल डिजीज में क्या क्या आ जाएगा? डायबिटीज, जो बाहर का खाना ज्यादा खाते हैं, मीठा ज्यादा खाते हैं, हाई ब्लड प्रेशर, ठीक है, उन तो जाहिर सी बात है जिनका लाइफस्टाइल ही ऐसी है तो वो अपनी टेस्टिंग करा सकते हैं। जो उनको पता है कि हम बाहर ट्रैवल करते हैं, खाते पीते रहते हैं, तो वो अपना रेगुलर बेस पे क्या कर सकते हैं, स्क्रीन टेस्ट करा सकते हैं, अर्ली डिटेक्ट कर सकते हैं वो लोग, ठीक है। ओके, तो कह रहा है lifestyle disorder such as diabetes and high blood pressure are on the rise, ये बढ़त पर है। डायबिटीज और बीपी आजकल सभी में देखा जाता है। And it would be good for everyone, ये सभी के लिए अच्छा है, to be attentive by getting screened of this disease on a regular basis, कि वो अटेंटिव रहे और स्क्रीन्ड होते रहें, जाँच कराते रहें इन बीमारियों को लेकर के, जिससे कि पहले ही आपको वो पता चल जाए होने से पहले। High blood pressure might also lead complication including kidney damage. High BP से आपका किडनी भी डैमेज हो सकता है, ठीक है। Regular health monitoring can help to commence early care. अगर आप रेगुलर मॉनिटरिंग करते हैं तो आप कमेंस शुरुआत कर सकते हैं अर्ली, जल्दी केयर शुरुआत कर सकते हैं। इन सम केसेस, कुछ केसेस में the disease can be manage without the need of drug. अगर आप शुरुआत में केयर करना स्टार्ट करते हैं तो बहुत से केसेस में आप बिना दवाइयों के भी इसको ठीक कर सकते हो। वही सब तमाम बातें बेटा घुमा फिरा के वही सब लिखा हुआ है। हम लोग कह रहे हो सर क्या बार वही पढ़ा रहे हो, <laughs> मैं क्या करूँ बेटा, है ही उसमें टॉपिक ही ऐसे हैं वो, ठीक है। देख लो एक बारी फटाफट, फिर आप मन से बना के से लिख लेना। Screening for atherosclerosis heart disease है ना, जो हार्ट डिजीज होती है, हार्डनिंग ऑफ आर्टरीज जिसको हम एथेरोस्क्लेरोसिस कहते हैं, can lead to heart attack, जिसकी वजह से हार्ट अटैक बढ़ता है। ओबीज पीपल, अब मोटापा है, मोटे मोटे लोगों को होता है, यानी कि हम पहले इसका क्या देख लेंगे, बीएमआई से पता चल जाएगा कि ओबीस है कि नहीं है। ओबीस है तो फिर इसका भी चेकअप करा लेगा वो। स्मोकर है, हाइपरटेंसिव पीपल है, जिनको बीपी हाई रहता है, डायबिटिक है, ये सब लोगों को एथेरोस्क्लेरोसिस होने की प्रॉब्लम रहती है। तो एथेरोस्क्लेरोसिस का भी टेस्ट करा सकते हैं। कैसे? सच एज थ्रेडमिल लिखा, ट्रेडमिल होता है ये, ठीक है। ट्रेडमिल होता है, चला के देखा जाता है सांस तो नहीं फूल रही है। इकोस होते हैं, एमआरआई होते हैं, इनसे पता चल जाता है। Screening for type two diabetes यानी डायबिटीज मेलाइटिस, वो बताया भी पूरा, उसके बारे में बात हो चुकी है, तो ये वही है। स्क्रीनिंग फॉर किडनी डिजीज, तो किडनी का वही है, डायबिटिक हाइपरटेंसिव पीपल, जो डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है, and people with family history of kidney disease, जिनको डायबिटीज है, हाइपरटेंशन है, हाई बीपी है, या ऐसे लोग जिनकी फैमिली हिस्ट्री में माँ, मम्मी, पापा, दादा, दादी, परदादा, किसी को अगर किडनी प्रॉब्लम है तो वो लोग हाई रिस्क पर होते हैं किडनी डिजीज के, ठीक है ना। रेगुलर स्क्रीनिंग, लगातार स्क्रीनिंग कराते रहेंगे तो एड्स हेल्प करती है वो in early detection of the disease. तो वो कॉमन सी बात है। स्क्रीनिंग फॉर फैमिलियल और जेनेटिक डिजीज, यहां पे बेटा ध्यान रखना है, फैमिलियल डिजीज जो होगी वो जेनेटिक होती है और जेनेटिक डिजीज तो जेनेटिक होती है। फैमिलियल डिजीज जेनेटिक है और वो जरूर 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 एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में आती ही आती है, ठीक है। ऐसी जेनेटिक डिजीज जो जनरेशन टू जनरेशन पास होती हैं उनको हम फैमिलियल कहते हैं। और कुछ जेनेटिक डिजीज जो हो गई किसी वजह से लेकिन वो अगली जनरेशन में नहीं जाएगी, ऐसा कोई वो नहीं है, उनको हम सिंपल जेनेटिक डिजीज बोल देते हैं। बात समझ में आ गई? तो genetic disease are sometime mistaken with familial disease. तो जो फैमिलियल है वो है जेनेटिक जीन्स की ही प्रॉब्लम की वजह से, लेकिन वो हर जनरेशन को हो जाती है। और जो जेनेटिक डिजीज है वो किसी वजह से, म्यूटेशन की वजह से हो गया, जैसे कैंसर वगैरह है, म्यूटेशन की वजह से हो जाता है, लेकिन कैंसर जरूरी नहीं कि अगली जनरेशन को भी होगा ही होगा, ऐसा जरूरी नहीं होता। There are genetic disorder in every family. Genetic disorder लगभग हर फैमिली में होता है ना, किसी ना किसी प्रकार का मोटापा है, पतलापन है, जोड़ों का दर्द है, कुछ ना किसी प्रकार का रहता ही है, ठीक है। तो एक तो पॉइंट आप ये बना सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ऐसे पॉइंट नहीं बनाने अर्ली, early detection के अंदर, तो आप क्या करेंगे, इस तरह से याद रख लेंगे केवल आ, उसके नाम। वुमेन्स स्क्रीनिंग चेकलिस्ट, यानी कि जो वुमेन्स के अंदर हम बात करें, दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे, वुमेन्स का और मेंस का। early detection टेस्ट कौन कौन से हैं, पेल्विक एग्जाम कैंसर के लिए, pap smear test cervical cancer के लिए, ब्लड ग्लूकोज टेस्ट डायबिटीज के लिए, कोलेस्ट्रॉल स्क्रीनिंग हार्ट डिजीज के लिए, ठीक है ना। तो एक दो कई सारे टेस्ट इसके अंदर मैंने दे रखे हैं।
तो आप ये check, thyroid stimulating hormone test, ठीक है, ओवर एक्टिव थायराइड या अंडर एक्टिव थायराइड है, तो टेस्ट के मैंने कुछ नाम दे दिए हैं। ये ट्वेंटी से थर्टी एज है, फोर्टी के ऊपर अगर वुमेन हो गई है तो मैमोग्राम टेस्ट होता है ब्रेस्ट कैंसर के लिए, ओवेरियन स्क्रीनिंग होती है ओवेरियन कैंसर के लिए, कोलोनोस्कोपी होती है कोलोरेक्टल कैंसर के लिए, ठीक है। अगर आप वुमेन फिफ्टी या सिक्सटी के प्लस है, ठीक है ना, तो बोन डेंसिटी टेस्ट होता है, क्योंकि प्रेग्नेंट, उन्होंने अपने लाइफ में बच्चों को जन्म दिया होता है तो उनकी बॉडी में कैल्शियम की काफी हद तक कमी हो जाती है, तो बोन डेंसिटी टेस्ट होता है ऑस्टियोपोरोसिस के लिए, ठीक है। कोरोनरी स्क्रीनिंग होती है हार्ट डिजीज के लिए, लो डोज सीटी स्कैन होता है फॉर लंग कैंसर के लिए। और सभी एजेस में स्किन स्क्रीनिंग, आई एग्जाम और हियरिंग टेस्ट आप कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह मेंस के लिए है twenty thirty forty fifty sixty all ages, केवल नाम याद रख लेंगे और वो किसके लिए हो रहा है, टेस्टिकुलर एग्जाम टेस्टिकुलर कैंसर के लिए किसके लिए हो रहा है वो आप याद रखेंगे, काफी है। क्लियर है? तो इस तरह से टेस्ट आप लिख सकते हैं डिटेक्शन के अंदर। Then last में आता है रेफरल ऑफ अनडायग्नोज्ड केसेस, जो अनडायग्नोज हैं, ठीक है। तो अनडायग्नोज मतलब क्या हुआ, जिनका डायग्नोज नहीं हो पाया, ठीक है। When screening test is not present at at the time, तो होता क्या है कई बार कि स्क्रीन टेस्ट नहीं हो पाया समय समय पर या किसी वजह से किसी ने स्क्रीन टेस्ट नहीं कराया। Physician has to be diagnosed with analysing the symptoms. अब किसी को हो गई प्रॉब्लम, अनडायग्नोज था, ठीक है, उसको स्क्रीन टेस्ट नहीं हुआ है तो प्रॉब्लम क्रिएट हो गई है, कुछ सिम्टम्स दिखा रहा है पेशेंट के द्वारा, ठीक है। Such condition refer as undiagnosed cases and when these cases refer to another health provider, ठीक है। तो सिंपल सी बात क्या हो गई है, screen test is not present at the time, screen test नहीं कराया उसने किसी वजह से या नहीं हो पाया उसके, तो पेशेंट को कुछ सिम्टम्स दिखाई देने लगे, उस पेशेंट ने डायग्नोज किया, एनालाइज किया, ठीक है, उन सिम्टम को, ठीक है, और उसने जब उसे एनालाइज किया, सपोज एनालाइज करने के बाद पता चला कि उसको तो कैंसर है। अब वो नॉर्मल फिजिशियन है, कैंसर का इलाज नहीं कर सकता, तो वो रेफर कर देगा कैंसर स्पेशलिस्ट के पास। सिंपल सी बात है, सबको पता है। Such condition refer as undiagnosed, जो वो समय से पहले चेक नहीं हो पाई उसे अनडायग्नोज कह दिया गया। ऐसे केसेस जब ये केसेस, ऐसे केसेस रेफर किए जाते हैं दूसरे हेल्थ प्रोवाइडर के पास, ठीक है, then this condition become referral of undiagnosed cases. इसको हम कहते हैं अनडायग्नोज्ड केसेस का रेफर किया जाना। सिंपल सी बात है। What is referral system? Referral system is practice by health providers. जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स होते हैं वही तो रेफर करते हैं। तो प्रैक्टिस बाय, प्रैक्टिस बाय मतलब किसके द्वारा किया जा रहा है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर के द्वारा किया जा रहा है। इन दिस सिस्टम, इस सिस्टम में पेशेंट इज ट्रांसफर्ड, पेशेंट को ट्रांसफर किया जा रहा है फ्रॉम वन हेल्थ प्रोफेशनल, यानी कि एक हेल्थ प्रोफेशनल के से दूसरे हेल्थ प्रोफेशनल के पास, ठीक है, for necessary diagnostic and therapeutic intervention, जिससे कि उसका प्रॉपर डायग्नोस और अच्छे से हो सके और प्रॉपर थेरेपेटिक ट्रीटमेंट हो सके।
Why is symptomatic treatment is harmful, ये यहां पर एक्चुअली एक पॉइंट होना चाहिए था इस टाइप से। तो रेफरल डायग्नोस क्लियर हो गया। रेफरल डायग्नोस क्लियर होने के बाद फिर एक क्वेश्चन आता है, why is symptomatic treatment is harmful. हमें सिम्टम्स देख करके ट्रीटमेंट नहीं करना चाहिए। आपको बुखार था, आप गए डॉक्टर के पास, डॉक्टर ने दी दवाई, आपकी बीमारी ठीक नहीं हुई। <laughs> फिर आपने कहा डॉक्टर बेकार है। आप एक गए दूसरे डॉक्टर के पास, ठीक है, उस डॉक्टर आपको था बुखार, उस डॉक्टर ने किया टेस्ट, रिजल्ट में कुछ आया नहीं, टेस्ट का और उसका बिल मिला करके बिल बैठ गया डेढ़ दो हजार, और उसने वही दवाई दे दी, फिलहाल ठीक तो हो गए आप, लेकिन आपने कहा डॉक्टर बड़ा महंगा है। तो देखो दो प्रकार की चीज़ें हो गई यहाँ पर, होता है ये प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ, मेरे साथ हो, हो चुका है, जानता हूँ मैं। आप किसी डॉक्टर के पास गए, उसने केवल बुखार देख के आपको दवाई लिख दी, आप ठीक नहीं हुए, आपने कहा बड़ा बेकार डॉक्टर है यार। वहीं पर एक दूसरे डॉक्टर के पास गए, ठीक है, उसने अपनी फीस ली, एक तो जो भी फीस थी उसकी सात सौ आठ सौ जो फीस ले ली, पाँच सौ चार सौ जो भी फीस थी, उसके अलावा उसने कुछ टेस्ट कराया आपके, टेस्ट हुए हज़ार बारह सौ के, उसकी फीस मिलके और दवाई मिलके आपका बिल बैठ गया दो हज़ार रुपये का, लेकिन आप ठीक हो गए तीन चार दिन के बाद। आपने कहा यार ठीक तो हो गया लेकिन महंगा बहुत पड़ा मेरे को। बस यहीं पे ये चीज़ समझनी है कि ए सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, अगर यहीं पे जो पहला डॉक्टर जब आपको बुखार था, एक केस बुखार वाला है, दूसरा केस भी वही केस बुखार वाला था जिसमें दूसरा केस था जिसमें आपको कोई वो दिक्कत नहीं थी। पहला केस जब आपको बुखार था, आप नॉर्मल गए डॉक्टर के पास और डॉक्टर ने दवाई दी, आप सही नहीं हुए। क्यों सही नहीं हुए? क्योंकि जाहिर सी बात है आपको टाइफाइड या मलेरिया होगा। वो कैसे पता चलेगा? वो पता चलेगा टेस्ट से कि ये बुखार आपका टाइफाइड का है या मलेरिया का है। तो इसीलिए आजकल डॉक्टर्स लोगों ने एक ट्रेंड बनाया हुआ है, ट्रेंड क्या जरूरी भी है, आप कोई बीमारी लेके जाएंगे तो डॉक्टर एक बार इसको चेकअप के लिए जरूर लिखता है, और चेकअप थोड़े से महंगे होते हैं। तो आपको लगता है थोड़ा सा क्या है कि यार बहुत महंगा पड़ गया मेरे को, लेकिन ये जरूरी है, बिना चेकअप के दवाई नहीं दें तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, नॉर्मल दवाइयाँ ले लेते हैं लोग आजकल बिना चेकअप के, लेकिन हर किसी का करना भी जरूरी नहीं है, लेकिन कर लिया जाए तो बेटर है। बुखार आता है, जैसे मैंने बताया, जब कंडीशन फैली हुई है, मान लो वायरल, टाइफाइड, मलेरिया सब फैला हुआ है, तो बुखार की वजह जाननी जरूरी है। हम केवल सिम्टम्स देख करके ट्रीटमेंट नहीं करेंगे। अगर ऐसा करेंगे, मान लो मलेरिया है, बुखार आ रहा है, आप बुखार की दवाई दे दे रहे हो, बुखार तो उतर जा रहा है, लेकिन उसका जड़ मलेरिया खत्म नहीं होगा, मौत हो सकती है, हार्मफुल हो सकता है। ठीक है, वही चीज है। In case of undiagnosed cases, जिसमें अनडायग्नोज है, पता ही नहीं चल रहा है कारण क्या है, फिजिशियन प्रोवाइड सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट, और फिजिशियन ने सिम्टम देख करके ट्रीटमेंट दे दिया कि बुखार आ रहा है दे दो, दर्द हो रहा है दे दो। ठीक है, in such condition there is chance of wrong medication, संभावना है कि रॉन्ग मेडिकेशन हो जाएगी, because treatment is given without knowing exact cause behind symptom, so disease remain untreated. ठीक है, तो गलत दवा दे दोगे, ट्रीटमेंट का जो है, because treatment is given, जो ट्रीटमेंट दिया जा रहा है उसका कारण जाने बगैर उसकी दवाई दे दी जा रही है, ठीक है, और जो डिजीज है वो अनट्रीटेड रह जाएगी, वो ठीक नहीं होगी।
Advantage of screening in undiagnosed cases, क्या एडवांटेज है स्क्रीनिंग मतलब टेस्टिंग का? Help to know root cause, exact कारण पता चल जाता है कि बीम-, आ, बुखार आ किस ले रहा है, दर्द हो किस ले रहा है। After the proper diagnosis proper treatment, जब डायग्नोस प्रॉपर हो गया कि अच्छा इसकी वजह से बुखार आ रहा है, तो प्रॉपर ट्रीटमेंट होता है पेशेंट का, ठीक है। सेफ टाइम से समय भी बचता है, पेशेंट पहली बार में गया, पहली बार में आ, पता चल गया किसकी वजह से बुखार आ रहा था, पहली बार में दवा असर करना शुरू कर देगी, पेशेंट का टाइम बचेगा। Avoid the severity of disease, और डिजीज अपना भयानक रूप नहीं लेती है। Because the proper diagnosis and knowledge about clinical condition of patient, adverse effect are also avoided और रिड्यूस, ठीक है। Because the proper diagnosis, जो प्रॉपर डायग्नोसिस है और नॉलेज, प्रॉपर डायग्नोसिस होगी, अच्छा ये इसको मलेरिया है, ये चीजें हैं, ठीक है। अबाउट क्लिनिकल कंडीशन और पेशेंट की जो क्लिनिकल कंडीशन है कि और तो कोई, आ, बीमारियां नहीं है उसको, या और कोई तरह की दवा तो नहीं खा रही है, इससे पता अगर चल जाए पहले से तो उसको एडवर्स इफेक्ट जो होने वाले हैं उससे भी हम लोग उसको रोक सकते हैं, ठीक है। तो जो एडवर्स इफेक्ट है दवाइयों के या और एडवर्स इफेक्ट जो किसी प्रकार के हो सकते हैं उसको संभावित हैं, ठीक है, वो हम उसके क्या कर सकते हैं, उसको बचा सकते हैं। क्लियर है? तो ये सारे फायदे हैं स्क्रीनिंग इन अनडायग्नोस्ड केसेस में। तो ये चैप्टर अपना खत्म हो जाता है, थोड़ा सा लंबा था, जनरल चैप्टर था, ध्यान से पढ़ा होगा तो दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। सीधा नोट उठाना अपना और पढ़ डालना, ठीक है। तो बात बाकी हमेशा की तरह नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्रॉब्लम आए तो मुझे कॉल करो, और हमसे जुड़ना है, मुझसे जुड़ना है डायरेक्ट, लाइव क्लास से जुड़ना है डायरेक्ट, डाउट डिस्कस करने हैं, क्वेश्चंस लगाने हैं, प्रैक्टिस करनी है तो mind nurture ऐप से जुड़ो, वेलकम है। और सबसे ज्यादा जरूरी चीज क्या करना है, पढ़कर रिवाइज करना है। बार-बार रिवाइज करोगे तो चीजें याद होंगी और लंबे समय तक दिमाग में रहेंगी। Okay, all the best.